पुपली बहा नगर के नाव नगर में उपस्तित सभी सम्माने लेये लागरे कोई हो मैं आप सभी को ग्रापती उस्वती बहुत बढ़ाई देता हूँ शुपकामनाई व्रत्त करता हूँ शुपकामनाई व्रत्त करता हूँ ग्रापती के लिए इस्थापना का तारिख वो आपने यहां किया है वो आगे भी इस तरह से नियावी द्रूप से चलता रहे है आप सब इस ग्रापती मंद्र के आवना के साथ दूरे रहे हैं और भारत में एक महान राश्मवादी चिंतक्स, इचारत और हमारे देश के लेता शुपकामनाई ग्रापती की स्थापना हमारे देश में कराई वो उदेश इस देश में पूरा होगा ऐसी मैं इश्वर से पातना करता हूँ आप सभी नागरिक बंद्रों से इस बात के लिए श्वर मानदा हूँ कि मैं आपसे बहुत अच्छे से कहरा भाशा में बात पूर जा सकता इसलिए कहरा हिंदी मिला कर आपसे बात करूँगा मुझे इस गनपकी मंदल के आयोजन में जो विशय दिया है आपसे संबाद करने का वो विशय है कि लोगमाने शुरी बाल गन्रादर तिलक में गनपकी आंकोलन या गनेशोपस्वाथ का अभ्यान हमारे देश में क्यों चलाया कैसे चलाया उसका हमारे देश को क्या उतलती हुई और आज हमारे देश में ये किस स्वरूप में स्थाफुचा आप सभी जानते हैं कि भारत देश में गनेशोपस्वाथ का सामाजित रूप से जो आयोजन शुरू हुआ वो श्रीra NGO माने के लगव के बहुत प्रयासूं के बातब हुआ है श्रीra NGO माने के लगव में आठाइसो चौरांग़ के साल में यह गणनती उससर का आयोजंज शुरू किया 1894 1894 में श्रीra NGO में इसको चूँ शुरू किया कारण उसका क्या था आधार उसका क्या था हमारे जहाने में हमारे देश में 1994 में अंग्रेजों की सरकार चलती है और अंग्रेजों की सरकार में भारत देश में एक नियम बनाया था कानून बनाया था वो ये कि भारतिय नागरिक एक साथ किसी इस्थान पर एकातृत नहीं हो सकते उसके लिए उन्होंने एक कानून बना दिया और वो कानून में भारत के नागरिक पाँच की संक्या में अगर कहीं पर बिटिश पुलिस अंग्रेजों की सरकार की जो सेना होती थी वो भारतिय नाग्रिकों को समूह में देख देख तो निश्चित रूप से उनको पुलिस अरेस्ट करती थी जेल न डालती थी और उसके बाद उनके उसकर भेल कर अत्याचार बिता और वो अत्याचार आप तलपने नहीं कर सकते कोड़े मारने से लेकर हाथ के नाखुल खीच लेने तक का अत्याचार अंग्रेजों की फुलिस निया करती अंग्रेजों की सरकार थी, उनी का कानून था, उनी का भियाँ था अदालत में जो जजिस होते थे, वो भी अंग्रेज होते थे अगर कोई भारतिये नाग्रेजी फुलिस के अत्याचार के बिरुध कोई शिकायक करे तो अदालत में वो शिकायक सुनी नहीं जाती थी क्योंकि यह जग अंग्रेज होता था ऐसा माहौल पूरे देश में बना हुआ था हमारे भारत देश में सन 1875 में एक महान विर्थी हुए थे श्री बंकिम चंडर चटो पाध्याई जी उन्होंने एक गीट लिखा था 1875 में वो गीट का नाम बंदे मातरम तो बंदे मातरम गीट को गाने पर भी अंग्रेज सरकार ने पाधन भी लगा रखिया भारतिय नागरिक यदि बंदे मातरम गीट गाई गे तो अंग्रेजों की पुलिस उनको जेल में पकड़के बंद कर देगी ऐसा कानून था तो एक साथ हम एकत्रित नहीं आ सकते थे कोई सामूहिक कारिकर नहीं सकते थे बंदे मातरम गीट नहीं गा सकते थे ऐसे कड़े प्रतिवंद हमारे देश पर अंग्रेजों ने लगाए होए थे और उस समय अंग्रेजों के खिलाफ जो भारत का आंदोलन था स्वातन प्रांदोलन था उसके सबसे बड़े नेता थे श्री थिदक उन्होंने अंग्रेजों की सरकार के ये जो प्रतिवंध थे जो पाबंदी थी इसको निरस्त करने के लिए एक योजना बनाई और उन्होंने ये पैय किया कि अगर अंग्रेज सरकार 5 या 5 से ज्यादा लोगों पर पाबंदी लगा रही है तो कोई ऐसा आयोजन शुरू करना चाहिए जो अंग्रेजों की सरकार के इस कानून को भंग करे और नागरिकों के मन में शक्ति आए दर निकल जाए अंग्रेजों की सरकार का जो भय है वो भारत के नागरिकों के मन से निकलना चाहिए ऐसा सोचकर उन्होंने ये गणेश उत्सम शुरू किया 1894 के पहले हमारे भारत देश में गणपती उत्सम होता था, गणेश उत्सम होता था लेकिन वो घरों में होता था, परिवार के अंदर होता परिवार के लोग मिलकर गणपती उत्सम मनाते थे पहली बार श्री लोकमा निबाल गंगाबर दिलत में 1894 में पुने के शनिवार वाड़ा में पहले गणपती की स्थाफना के थी आप जानते हैं कि पुने एक बहुत बड़ा शहर है पुना महाराश्क में वहाँ पर एक बड़ा इस्थान है शनिवार वाड़ा इस शनिवार वाड़े में पहले गणपती की स्थाफना हुई थी 1894 में और वो इस्थाफना स्वयम श्री लोकमा निबाल ने अपने हाथों से की थी और उस इस्थाफना में एक गणपती मंडल उन्होंने बनाया था शनिवार वाड़ा गणेश मंडल वो भाड़ का सबसे पुड़ाना गणेश मंडल है तो उस गणेश मंडल के खारी करता हूँ तो उन्होंने एक संकल्व कराया था कि हम ये गणेश उत्षाफ का पर्व 10 दिन तक बनाएंगे अंग्रेज पुलिस अगर हमें गिरफतार करेगी तो हम जेल में जाएंगे लेकिन गणपती उत्षाफ को हम जरूर बनाएंगे और ऐसे करके ये गणेश उत्षाफ की शुरुवात हमारे देश में हुई और सौभागी से क्या हुआ 1994 का पहला जो गणेश उत्षाफ शनिवार वाड़ा में हुआ तो अंगेश पुलिस बोड़ी परेशान हुई क्योंकि जो गणेश उत्षाफ को बनाने वाले कारिकरता थे उनको वो पकड़ नहीं सकते थे कारण ये था कि वो धार में गतिविधी में शामिल है राजिने के गतिविधी में अगर वो शामिल होते कोई पुलिस उनको अरेस्ट करती लेकिन चुकि वो धार में गतिविधी में शामिल पे इसलिए अंग्रेश पुलिस ने उनको अरेस्ट नहीं किया और पूरे दस दिन तक वो गणपती उत्सव चला 1894 में 1894 में 20 अक्टूबर से लेकर 30 अक्टूबर तक ये कारिक्रम आयोजित हुआ था श्री लोक्मा ने टिलक ने हर दिन शाम को एक व्याख्यान वहाँ पर आयोजित किया था स्वयम श्री लोक्मा ने टिलक उस व्याख्यान में हाजिर रहते थे खुद उसमें शामिल होते थे और बड़े-बड़े वक्ताओं को वो उसमें बुलाया करते थे एक दिन का व्याक्षान हुआ तो उसमें उन्होंने कलकता से एक बहुत बड़े नेता को बुलाया उनका नाम था श्री विपिन चंद्रपाल 20 अक्टूबर 1894 के पहले व्याक्षान में विपिन चंद्रपाल वहां आए 21 अक्टूबर का दूसरा व्याक्षान हुआ तो उसमें श्री लोक्मानि दिनक में उत्तर भारत के बड़े नेता को बुलाया श्री लाला लाज को तराय वो 21 अक्टूबर को आए फिर तीसरे व्याक् mods में उन्होंने आपने नाम सुना होगा कि हमारे भारत देश में पुने शहर में तीन महान क्रांटिकारी पैदा हुए एक भाई के लूप में तीन भाई एक साथ एक ही परिवार में क्रांटिवीर के लूप में जनम लिया वो थे श्री चाफेकर बंदू तो तेवी सक्टूबर को व्याख्यान चाफेकर बंदूओं में जो सबसे अंजरेच थे बड़े थे उनका हुआ फिर चौबी सक्टूबर को चाफेकर बंदूओं में दूसरे नंबर के जो उतके भाई थे उनका हुआ एक श्री बाई प्रश्न चापेकर, एक डया प्रश्न चापेकर, ऐसे करके तीनों चापेकर बंदूओं का व्याख्यान हुआ, फिर उसके बाद श्री लोकमा ने तिलेट ने, मुम्मई से एक बड़े नेता को बुलाया, उनका नाम था, फिरोश शाह मेता, उनका एक गणपती उत्सब हुआ व्याख्यान माला चनि, जितने भी वक्ता वहां पर व्याख्यान देवी के लिए आए, पहले गणपती उत्सब में, सबका जोर ये था, कि भगवान गणेश हमारे देश को आजानी दिलाए, भगवान गणेश हमारे भारत को स्वराज दिलवाए, हमारे भारत देश में अंग्रेजों की सरक्यार समाप्त हो सभी व्याध्याताओं ने इस तरह के विशय लिये थे और जितने भी लोग सुनने के लिए आते थे उन्में उन्होंने देशवक्ति की भावना राश्रवक्ति की भावना पूरे जाख्यानों के माधियम से भरने का काम शुरू किया हूँ परिणाम क्या हुआ पूरी के लोगों में गणपती आयोगन के लिए उत्साह पैदा हुआ और 1894 में पहले गणपती की स्थाफना पूरे में शनिवारवणा में हुई अगले वर्ष 1895 में पूरे कोने में 11 गणपती मन्दल बने एक ही वर्ष के बाद और 11 गणपती स्थाफित होए यह संख्या बढ़ती गई और 1891 तक आते आते पूरे से बाहर मुंबई में पुणे से थोड़ा आगे जाकर एमत नगर में, पुणे के थोड़ा सा और आगे जाकर नाग्पूर में, पुरे विधर्ग में ये फैलता ही गया गनपती उस्थमका और पुणे और पुणे के stairs POL में सारे बड़े शहरों में ये गर्भपती की इस्थाफ़ना जैसे जैसे बढ़ती गई वैसे वैसे भारत देश के लोगों में छेपना मी बढ़ती गई तोड़े दिन के बाद पता चला कि संपूर महराश राज्य में गणपती आ गए और गणश उटसफ बहुत जोर शोर से बनाना शुरू हुआ 1894 के बाद 1904 में मने सन 1904 में पहली बार रोकमाने किलक में भारत वासियों को ये अपीरी किया कि हम गणश उटसफ का जो आयोजन करते हैं इसका मुख्यों जो आतुलदेश है वो भारत का स्वराज प्राप्ती करना है आजादी प्राप्त करना है बिना आजादी के गणश उटसफ का कोई अरफ नहीं है हमारा देश अंग्रेजों का गुलाम रहे और हमारे देव देश के अंदर है तो एक तरह से वो भी गुलामी में है पहली बार लोगों ने श्री लोकमा ने तिलक के इस उद्देश को और इस स्वपने को बहुत गंबीरता से समझा उसके बार एक दुर्गटना हो गई हमारे देश और वो दुर्गटना ये थी 1904 में 1904 में एक अंग्रेज अधिकारी था जो गवर्णे वोईसराय की हैसियत में आया था उसका प्रमोशन हुआ था उसका नाम था करजन ये बंगाल का वोईसराय बना था बंगाल का वोईसराय बनने के बाद इस करजन ने एक बहुत खतरना कान किया था उसमें क्या किया था बंगाल राजितों दो भागों में बाट भिया था जो हिस्से कर दिये बंगाल के और उसके लिए एक काईदा बनाया कानून बनाया और उसका नाम दिया उसने Division of Bengal Act बंगाल का उबाटने का कानू करजन नाम के इस अंग्रेज अधिकारी ने किया बंगाल उस समय भारत देश का सबसे बड़ा राज्य था आज हमारे भारत देश में करनाटर, तमिलनाटू, केरत जैसे 35 राज्य है, हुवर तईद राज्य है आज से लगपक 1500 वर्ष पहले, 170 वर्ष पहले भारत देश में सिर्फ 4 राज्य थे 4 states थे, एक बंगाल था, दूसरा मद्रास राज्य था उसको अंग्रेजी में प्रेसिदेंसी कहा जाता बंगाल प्रेसिदेंसी, मद्रास प्रेसिदेंसी और एक तीसरा था, मुंबई प्रेसिदेंसी और चोथा, भारत का बचा हुआ हिस्सा जिसको नॉर्थ वेस्ट प्रेंटियर के नाम से जाने था पूरा उत्तर भारत बंगाल प्रेसिदेंसी का उस समय में क्या मतलब था सरल महिती देता हूँ बंगाल का उस समय 1904 में सन 1904 में एक ही अर्थ था पूरा बिहार राज्य पूरा आसाम पूरा का पूरा बंगाल जिसमें बंगला देश भी शामिल था उस समय तक बंगलादेश अलग नहीं हुआ था तो पूरा बंगाल बंगलादेश को मिला कर पूरा आसाम उडिसा का तीक चोथाई भाग और उसके बाद आसाम के उपर के भारत के जो छोटे राज्य है अरुनाचल प्रदेश है, सिक्किम है, नागलेंड है, मिजोरम है, मनीपुर है ये जो छोटे साथ राज्य ये पूरा मिलाकर बंगाल राज्य था अंग्रेजों ने उस समय इसको दो हिस्वों में बाटा इस्ट बंगाल एंड वेस्ट बंगाल पूरवी बंगाल, पश्वी बंगाल उस समय बंगाल का जो टोटल पॉपुलेशन था कुल लोग संक्या, कुल जन संक्या वो करीब साथ कोटी था ये और कोटी नागरिव बंगाल में रहते थे, सेवन करोर अब ये बंगाल का जो बटवारा हुआ इसमें क्या हुआ, जो वेस्ट बंगाल था वो हिंदोों के लिए और जो, sorry हाँ, वेस्ट बंगाल हिंदों के लिए और इस्ट बंगाल मुसल्मानों के लिए इस्ट बंगाल में फुल पॉपुलेशन त्री करोर 18 लेक्स के आस्पास था मूरकोटी, एमबर्ग लक्ष नागरिक तीस्ट बंगाल था और बाकी जो 4 कवरो 20 लाग नागरिक थे वो वेस्ट बंगाल तो हिंदू और मुक्रमान संपरदाई के आधार पर पहली बार अंग्रेजों ने भारत में बटवारा किया और ये बटवारा जब हुआ तो सारे भारत देश में इसका विरोध हुआ और विरोध क्यों हुआ? संपरदाई के आधार पर आप देश का अगर बटवारा करते हैं किसी राच्टी का बटवारा करते हैं तो भयंकर मारा मारी होने वाजे है तो श्री लोकमा ने तिलक ने सबसे पहले इसका विरोद किया और 1905 में श्री लोकमा ने तिलक ने एक आदेश जावी किया भारत के लागरिकों के लिए कि अगर अंग्रेजों की सरकार भारत के एक बंगाल नाजिका संपुरदाय के आधार पर बटवारा करती है तो इस अंग्रेज सरकार को हम भारत में अब रहने नहीं देंगे चलने नहीं देंगे और उनहें ये गोशना कर दी श्री लोकमा ने तिलक एक दोस्त थे, मित्र थे, विपिन्च अंदरपाल जो उस समय बंगाल के सबसे बड़े मेता थे ऐसे ही श्री लोकमानी तिलक के एक मित्र थे श्री अर्विंदो घोश जिनको आपने ज्याना होगा जो बात में सन्यासी हो गए और पांड़े चेरी में उनोंने आश्रम बना लिया और वही पर आगरी जीवन उनका बीता तो श्री अर्विंदो घोश और विपिन्चंदरपाल, सुरेतरनाद बनर जी, उमेश चंदरबनर जी, व्योमेश चंदरबनर जी, स्तारा शंकर बंदोपाद्याई ऐसे एक दो नहीं सैक्ड़ों सैक्ड़ों बंगाल के नेता श्री तिलक के पास मिलने के लिए पोने में आय और तिलक के सामने उन्होंने कहा कि आप में क्या करना चाहिए श्री लोकमानी तिलक ने कहा कि पूरे बंगाल में आपको श्री गड़पती के नाम पर उससर शुरू करना चाहिए तो जो नेदा आये थे उन्होंने कहा कि हमारे राज्य में बंगाल में गणपती उस सब तो कोई मनाता नहीं है और गणेश जी को बंगाल में कोई जादा प्रभाव भी नहीं है तो लोगमाने दिलक ने पुछा फिर आप बताईए आपके यहां किसका प्रभाव है तो उन्होंने का जो नव दुर्गा होती है दुर्गा पुछा होती है उसका बंगाल में बहुत असर है तो श्री पिलक ने का इस हीथ है मैं यहां महाराश्य में गणेश उत्सव करता हूँ आप बंगाल में दुर्गा उत्सव शुरू करें और इसके साथ संविठन बनाई है और अंग्रेजों की सरकार के खिलाब फिरम में लड़ना है तो इस तरह से श्री लोगमा के प्रिदक के प्रयातों से पूरे बंगाल में 1905 से 1905 से दुर्गा उत्सव शुरू हुआ जो आज तक चला रहा है और भारत की अनेक राज्यों में फैल गया है तो बंगाल में दुर्गा उत्सव, महराश्व में गनेश उत्सव ऐसा जब काम शुरू हुआ तो लाखों लाखों कारिकरता श्री तिलग और वितिन चंद्रपाल के साथ इकखे हुए फिर इन कारिकरताओं को लोगमा निकिलग में एक संदेश दिया कि गाउं गाउं जाना, गली गली जाना और अंग्रेजों की सरकार ने बंगाल का बटवारा किया है हिंदू-मसल्मान की आधार पर इसका विरोध करना है तो श्री तिलग के जो कारिकरता होते थे वो पूछते थे कि आप बताइए विरोध का तरीका क्या है तो श्री तिलग ने उन सब को बोल रखा था कि देखो, अंग्रेजों की सरकार भारत में तभी तक चलेगी जब तक अंग्रेजों का माल भारत में बिखेगा आप जानते हैं कि अंग्रेजों की सरकार इस्ट इंडिया कंपनी की मदद से चलती थी और इस्ट इंडिया कंपनी की वस्तुएं भारत में बिखा करती थी तो श्री तिलग ने कहा कि इस्ट इंडिया कंपनी की वस्तुएं जब तक भारत में बिखेगी अंग्रेजों को मुनाफा मिलेगा और जब तक उनको लाब होगा तब तर वो भारत में सरकार चलाएंगे तो हमें एक ही कारे करना है कि गाउं गाउं जाकर अंग्रेजी इस इंडिया कंपपनी की जो जीज़ रसकूर बिखती है इनका वहिशकार कराना है और ऐसे करके 1905 में 1905 में स्वदेशी आंदोलन शुरू हुआ और वो बंगाल का जो विवाजब हुआ था उसके विरोध में शुरू हुआ श्री तिलक ने पूरे बंगाल का प्रवास किया छोटे छोटे गाउं में जाकर उन्होंने ब्याक्ष्यां दिये तिलक के साथ अर्विंदो घोष गाउं गाउं गए अर्विंदो घोष के साथ ताराशंकर बंदो पाध्यार बहुत बड़े साहितिकार थे वो गाउं गाउं गए श्री बंकिमचंद चटो पाध्यार जिनोंने बंदे मातरं गीत लिखा वो श्री लोत्मानि तिलक के साथ गाउं गाउं गई और इस तरह से बहुत बड़े देताओं की तीम तयार हुई उन्होंने पूरे बंगाल में स्वदेशी की लहर करड़ा कर दू परिणाम क्या हुआ कि ये स्वदेशी आंदोलन 1905 में 1905 में जो शुरू हुआ दो बर्ष के बाद इसका इतना असर था कि बंगाल में अंग्रेजी इस्ट इंडिया कंपोनी का सामान बिखना बंदो गया उनका कापर बिखना बंदो गया इस्ट इंडिया कंपोनी की उस समय भारत में शक्कर बिखती थी शुगर क्योंकि शुगर भारत में बनती नहीं थी, वो इंगलेन से आती थी, तो शुगर बिखना बन दो गया और इस स्वदेशे आंदोलन का इतना असर हुआ पूरे बंगाल में कि जो मिठाई बनाने वाले लोग हैं, स्वीट्स बनाने वाले लोग, उन्होंने शक्कर इस्तेमाल करना बन चर दिया गुण से मिठाई बनाना शुरू कि इतना प्रभाव था, उसके बाद हमारे भारत देश में उस समय ब्लेट में बनता था, ये बात है 1905 की 1905, ब्लेट में बनता था, इंगलेन से ब्लेट आता था भारत में, तो जो सैनूर चलाने वाले लोग होते थे, वो अंग्रेजी ब ब्लेट बापर ना बंद कर दो, तो सभी सैनूर चलाने वालों ने अंग्रेजी ब्लेट का वरिष्टा आता, अब समस्या आई, कि शेव कैसे करना ब्लेट तो नहीं है, तो उन्होंने एक इंस्रूमेंट बनाया, जो आज तक इस देश में चलता है, हम लोग हिंदी में उस कराया इस देश, उसके बाद हमारे भारत देश में उस समय, टिटर्जन पाउडर नहीं बनता था, हमारे भारत देश में टिटर्जन पाउडर नहीं बनता था, वो इंग्लेंट से इंपोर्ट होता था, तो श्री लोगमान इतिलक ने लॉंडरी चलाने वालों को अपील कि कि अंग्रेजिक रिटर्जिन पाउटर इस्तेमाल नहीं करना है तो भारत के लॉंडरी चलाने वाले सभी लोगों ने मिट्टी से कापड़ धोना शुरू कर दिया जमीन की मिट्टी से यह जो ब्लैक पाटम सोयल होती है इसको इस्तेमाल करके कापड़ धोने का एक अभियान पूरे देश में शुरू होती है इसी तरह श्री लोगमाने तिलक ने भारत के लोगों को अपील किया कि किसी भी घर में परिवार में विवाह होगा तो वर और वगू शरीर पर अंग्र कोटन बहुत होता है कोटन के बनाए हुए जो बस्त्र है उनका उपीयोग करेगे और वरवदु दोनों जिनका विवाह कराने वाला पंडित है, पंडितों का एक बहुत बड़ा संद बनाया श्री तिलग ने और उनने कहा कि आप उस वरवदू का विवार कराईए जिसके शरीर पर खादी के वस्त्र होंगे या वॉटन के वस्त्र होंगे, अंग्रेजी वस्त्र अगर पहने हुए वरवदू है तो उनका वहि भारत के अनेक-अनेक समाज के लोगों को इकठा करना शुरू किया और खिलक के साथ लाला लाजपत्राई ने उत्तर भारत में बहुत बड़ा ऐसा ही अवियान चलाया आप पूचेंगे कि इस अवियान का अंतिम फनशुरूती क्या हुआ इस अवियान की सबसे बड़ी फनशुरूती ये हुई कि 1905 से 1905 से लेकर 1911 के बीच में छे वर्ष के अंदर संपूर भारत देश में इस इंडिया कंपनी की वस्तुमें बिखना बंदो गया इस इंडिया कंपनी का खप्रा बिखना बंदो गया उनका ब्लेट बिखना बंदो गया इस इंडिया कंपनी की शुगर बिखना बंदो गया इस इंडिया कंपनी का डिटर्जेंट पाउडर बिखना बंदो गया जो कुछ भी इस इंडिया कंपनी बेशती थी वो सब बस्त विखना बंद हुए। लोगों ने संकर लेना शुरू किया। आपको तो सुनकर आश्यर होगा, कि जैसे आपने यहां गरपती मंदल स्थापित किया है नव नगर में, श्री लोक्मा निदिलगने संपू भारत देश में ऐसे सैकों गरपती मंदल स्थापित किये, हरे गरपत मंदल के कारिकरपाओं को वो शपत दिलाते थे, प्रतिग्या कराते थे, गरपती मंदल स्थापित हुआ, फिर उसके बाद एक शपत ग्रहन समारो होता था, प्रतिग्या समारो होता था, उसमें पहली प्रतिग्या यह होती थी, कि हम भारत देश के स्वराज प्राप्ती के प्रतिक्या होती थी कि भारत में स्वराज्य प्राप्ति करने के लिए स्वदेशी का वरण बहुत हावश्चक है इसलिए हम जीवन परियन स्वदेशी वरत धारण करेंगे और कभी कोई अंग्रेजी वस्तु का प्रयोग नहीं करेंगे फिर तीसरा संकत होता था कि अंग्रेज सरकार धर्म और संप्रदाय के आधार पर भारत को बांट रही है हम धर्म और संप्रदाय के आधार पर कभी जगडा नहीं करेंगे हिंदू मुसल्मानों से नहीं लड़े कि एक शबत होती थी कि व्यसंन जीवन में कभी नहीं करेंगे शराद नहीं पिएंगे फटका तंबा को कुछ नहीं काएंगे और अपने को पवित्र बनाएंगे ताकि स्वराज प्राप्ती के लिए लड़ सके। ऐसी शबत दिलाकर श्री दिलत कारी करताओं को पक्ता बनाते हुआ और धीरे धीरे आप सुनकर आश्चरी करेंगे 1905, 1905 से ये अभियान शुरू हुआ 1911 में 1911 में स्वदेशी आंदोलन और गणेशोग सब के कुल कारी करताओं वंद कोटी इपत लक्ष हो गए एक करोड बीस लाग उस समय भारत का जो टोटल पॉपुलेशन था वो इपत कोटी था 20 करोड भारत भारत वासी थे 1905 में और उसमें से वंद कोटी वंद कोटी इपत लक्ष एक करोड भीस लाग कोट के कारी करता के लोकमाने तिलक, बाल गिंगादर तिलक, लिबिबिन चंद्रपाल, लाला लाजपत राएक के साथ कांग करनों गाए गरेशोत्साव के माध्यम से इतनी बड़ी कारी करताओं की फौज उन्होंने इकटी की अंतियाप परड़ाम क्या हुआ 1911 में जब ब्रिटिश गवर्मेंट का सब कुछ बिखना यहां बंद हो गया तो ब्रिटिश पार्लेमेंट लंदन में बहुत तकलीफ आ गए तो ब्रिटिश पार्लेमेंट में बहुत तकलीफ की इस्तिती आई उस समय ब्रिटेन का राजा था उसका नाम था जोर्ज पंचन उसने ब्रिटिश पार्लेमेंट का एक special reading बुलाए और उसने ये कहा कि भारत देश में ऐसा क्या हो रहा है कि अब ब्रिटेन के पैसा आना बंद हो गया तो ब्रिटिश पार्लेमेंट के MP ने जोर्ज पंचन को कहा कि भारत में एक बड़े नेता है श्री लोगमा निकिलक उन्होंने गड़े शोदसाब का एक अवयान और स्वदेशी का अंदोलन शुरू कर दिया है और उसके कारण अब अंग्रेजी वक्तु है भारत में बिकना बंद हो गई है इसलिए इंग्लेंड में पैसा आना बंद हो गया तो जोर्ज पंचन इतना परिशान हुआ उसने कहा कि ये लोगमा निकिलक कौन है तो उसके जो ऑफिसर्स थे उन्होंने समझाया ऐसे ऐसे एक वक्ती है पुढे के पास उनका जन्पिस्थान है कारे चेत्र उनका पूरा भारत देश है और उनके पास बंद हो की इंपतलक्ष कारे करताओं की बहुत बड़ी आर्मी है तो जॉच पंचन ने तूचा कि ब्रिटेन की आर्मी भारत में कितनी है तो जॉच पंचन को उत्तर मिला कि जो ब्रिटिश आर्मी भारत में है वो मैक्सिमम मूर लक्ष आईवप्रसाविर है 3.5 लक्स की आर्मी है और उन्होंने कहा कि लोगमानिति रखी आर्मी किसी बड़ी है तो उन्होंने कहा कि वंदुमोर्टी इत्वतलक्ष एक करोड दीस लाग की आर्मी है तो पिर जोड पंचम ने कहा कि उसका कमांडरिंग चीफ लोगमानिति रख एक करोव बीस लाग की आर्मी है कितनी बड़ी आर्मी है मैं उसको देखना चाहता हूँ तो प्रिटिश पार्लिमेंट ने कहा कि वो आर्मी अगर देखनी है तो आपको भारत जाना पड़ रहा तो उसने का ठीक है मेरी भारत यात्रा का कारिक्रम बनाओ तो दिसमपर में दस तारीक को जौर्ज पंचम भारत आया दिसमपर दस 1912 1911 10 दिसमपर को जौर्ज पंचम भारत आया ये देखने के लिए कि स्वदेशी आंगोलन की गणपती आंगोलन की आर्मी कितनी बड़ी है उस जमाने में आप जानते हैं बारत देश में दोई इस्थान थे और लंदन से आने के लिए भी दोई इस्थान थे एक था वो कलकटा और दूसरा था सूरत सूरत में बहुत बड़ा बहुत बड़ा पानी के जहाज का पत्तन था और कलकटा में बहुत बड़ा था तो कलकता एक, सूरत दूसरा तो जॉर्ज पंचम को पूछा गया आप कहां उतरेंगे तो उन्हें का कलकता उतरूंगा क्यों? क्योंकि लोगमा ने टिलक्ते सही होगी और उनके कारिकरता सबसे ज़ादा बंगाल में काम कर रहे हैं तो मुझे देखना है मैं तो कलकता उतरा लोगमा ने टिलक्त को सूरी जॉर्ज पंचम कलकता आया यारे दिसंबर को कलकता में बहुत सारे लोगों ने उसको रिसीव किया जिल लोगों ने जॉर्ज पंचम को भायत में पहली यात्रा पर रिसीव किया माने उसको आदर पूर्वक इस देश में स्वागत किया, उन में से सबसे आगी थे श्री रवीद लुनाट परगौ, राजा राद मोहन ब्रॉय, और एक थे उमेश चंद्र बेनर जी, और एक पुराने कॉंग्रेस के मेता जो माने जाते हैं कॉंग्रेस की स्थाथ में हो चु स्थाफक द्यक्ष माने जाते हैं, इन सब लोगों ने राजा को आउकार किया, उसका स्वागत किया, राजा माने जॉर्ज पंचम, और श्री लोकमाने किलग, विपिन चंद्रपाल, और व्योमेश चंद्र बेनर जी, सुरिद्नाद बेनर जी, ये जो सारे नेता थे, जिन उन्होंने जॉर्ज पंचम का वहिशकार किया, उन्होंने का हम जॉर्ज पंचम का वहिशकार करते हैं, हम उसके स्वागत समारों में नहीं जाएंगे, लेकिन कॉंग्रेस के अंदर नरंदल के कुछ नेता हुआ करते थे, उन्होंने से मैंने कुछ नाम आपको बताई, उन बाया गया, जिसका नाम है जमिक Calendar वन अदिनायक जये भारत भागे बढ़ाता, इन शब्दों पर ध्यांग दीजिए, भारत भागे बढ़ाता माने भारत के भागे को निर्धारित करने वाला कौन? जौर्ज पंचम, जौर्ज पंचम को मंच पर बिठाया गया और ये गीत ग दुर्भागे से उनका नाम वही श्री रवीद्र नाठ्टेगो उन्होंने ही एगीत लिखा और उन्होंने ही एगीत गाया अब यह जो गीत है इसमें ज्यादा शब्त बांगला के हैं और कुछ संस्क्रिप के शब्दें इस पर जरा द्याद में जन गर्ण मन जन गर्ण मन ग गर्ण मन चोटे-छोटे राजा और उनके प्रतिनिदी हम सब भारत की जन्ता की तरफ से छोटे-छोटे राजाओं की तरफ से जन गर्मन अधिनायक जये अधिनायक मने सुपरहीरो मने जवच पंचभ आपकी जये करने के लिए यहां आये हैं जनकर्मन अदिनायक जए भारत भाग्य बिनाता भारत के आप भाग्य बिनाता है आपको भारत का भाग्य तरह करना है क्योंकि आपके हाथ में सब कुछ है पिर पंजाब सिंद गुजरात मराधा द्राबल उतकल बंग ये भारत के अलगलग हिस्स है जिनका नाम उन्हों ने लिया पंजाब सिंद गुजरात मराधा द्राबल उतकल बंग बिन्ने हिमाचल यहुना गंगा उचल जलदी तरह तबुशुब नामे जागे भारत के ये सभी हिस्सों की रीजन की तरफ से हम भगवान से प्रार्थना कर रहे हैं तब शुब नामे जागे आपका नाम पूरे विश्व में हो तब शुब आशिश मांगे हम भगवान से आपके लिए दुआई कर रहे हैं आशिश मांग रहे हैं गाय तब जय गाथा हम आपकी जय जय कार करते ही रहें के जन्रल मन्गल दायक जय भारत भाग्य विदा था ये गीत गाया हो गया और ये गीत गाया गया 24 दिसंबर 1911 को कलिकत्ता में जोर्ज पंचम का स्वागत समारोह करते हो अब समस्या क्या खरी हो गई कि जोर्ज पंचम को ना संस्क्रिप समस्ती थी ना बांगला ना उसको हिंबी आती थी वो सुन तो लिया उसने अपने पडोश में बैठे अंग्रेजों से पूछा ये क्या गाना गया तो अंग्रेजों ने उसका English translation करके उसको समझाया जैसे ही उसको पता चला कि ये गाना जॉर्ज पंचन के सम्मान में गाया गया है और उसको भारत का भागे विधाता बताया गया है वो इतना प्रसंद हुआ इतना खुश हुआ कि उसने लोगमाने को सॉरी रविन ना टैगोर को बुलाया और उनके पीठ पर ऐसे ठपठपाया बहुत अच्छा आपने गीत लिखा है और अंग्रेजी में उसने कहा कि मेरी इतनी प्रशंसा तो मेरे देश में कोई नहीं करता है इससे भी ज़्यादा उसने एक मजाग की बात करी जो हमारे लिए बहुत शर्वनाथ है उसने कहा कि मेरी बीवी ने मेरी आज तक इतनी प्रशंसा नहीं किये आपने तो उससे भी ज़्यादा किया रविन ना टैगोर गदगद हो गये बीवन ना टैगोर गदगद हो गये तो यह जो पंचम था जोर्ज पंचम इसने अपनी डायरी में उनका नाम पता आख सब कुछ नोट किया और यह कलिकत्ता से चलकर वे दिल्ली गया जोर्ज पंचम यही जोर्ज पंचम दिल्ली में इसमें एक बहुत बड़ा दर्मार बुलाए और उसमें छोटे-छोटे राजा, महराजा, सब लोग आए लेकिन दिल्ली में जो क्रांटिकारी थे, गरम दल वाले, लाला लाज पत्राए वाले, वो नहीं गए उन्होंने वहाँ भी वहिशकार किया दिल्ली में उस समय जो गवर्नर की हैसियत से एक अधिकारी होता था, उसको जोज पंचम ने पूछा कि भारत में मुझे वो आर्मी देखनी है, लोग माने की लगती है मैंने सुना है, एक करोर बीस लाख, वन करोर फंटी लेक्स, उसमें सोल्जर है, मुझे देखना है वो आर्मी कैसे काम करती है तो दिल्ली का जो गवर्नर था, उसने जोज पंचम को समझाया, कि ये आर्मी है, बिना बंदूख वाली है इनके पास कोई आर्म्स नहीं है, आर्मी विदाउट आर्म्स, उसने जो टाइटिल बताया, आर्मी विदाउट आर्म्स है ये इनके पास कोई बंदूप नहीं है, इनके पास कोई तलबार नहीं है, इनके पास कोई तोप नहीं है, कोई बोड़ार नहीं है, कुछ नहीं है, लेकिन इनके पास जो दिल है, जो इनका हिर्दय है, वो इतना वजूत है कि ये हमेशा भारत की आजादी और सुराजी की बात कर तो उसने पूछा कि इस आर्मी के कुछ नेताओं से मुझे मिलना है तो गवर्नर अफ दिल्ली ने कहा कि इनका नेता तो लोगमाने की लग है और उन्होंने आपका वहिशकार किया हुआ है इसलिए वो तो आपको मिलने आने वाले नहीं है आपको उनसे मिलने जाना हो तो मैं कोई व्यवस्था करूँ नहीं तो जॉर्ज पंचम कहने लगा कि भारत में ऐसा भी कोई आद्मी है जिसको राजा दुलाए और वो राजा के पास ना चाड़ उन्होंने का यहां तो एक नहीं ऐसे कलोड़ों आपको नो मनते ही नहीं कि आप राजा है वो कहते हैं आप इंगलेंग के राजा होंगे भारत का राजा तो एक ही है वो हमारे गणपती वप्पा लोगमा की डिलेक ने सब कारी करताओं को समझा रखा था कि राजा अपना एक ही है वो है गणपती वप्पा इसी के सामदे जुकना, इसी को बंदन करना, इसी से आशीश मांगना और इसी से दुआ मांगना, बागी हमारा कोई राजा है, हमारा राजा गणपती है, तो जब गवर्नर ने ये सुना दिया कि वो तो आएंगे नहीं, उन्होंने परिशकार किया, उसे करोड़ो है, अब आ जाना चाहों तो मैं देवस्ता करता हूँ, पुणे जाना पड़ेगा आपको मिलने के लिए, तो पुणे के डिस्विक मजिस्ट्रेट जिला कलेक्टर को टेलीग्राम किया गया, पुणे का जिला कलेक्टर परेशान हो गया, वो टेलीग्राम लेके श्री लोगमन तिलक के और टेलीग्राम उनको दिखाया कि आपसे मिलने के लिए हमारा राजा चौर्ज पंचम पुने आना चाहता है आप उनसे मिलेंगे तो श्री लोकमा ने दिलक में का मुझे राजा से मिलने की कोई गरज नहीं है वो आपका राजा है मेरा नहीं है आप उसके नौकर है आपको वो पगार देता है मुझे पगार भी देता मुझे उससे मिलने की गरज नहीं है तो श्री लोकमा ने दिलक का जन्मस्थान रत्नागिरी में है आप जानते है रत्नागिरी के पास एक छुटे लेगा मेरे गाउं चला जाता हूं तो फिर कलेक्टर ने पूछा मेरी तो नौ नौकरी चली जाएगी तो उनने का कि बहुत अच्छा है तुमारी नौकरी जाए तुम्हारे राजा की नौकरी जाए तुमने आज सब हिंदुस्तान छोड़ कर चले जाओ हमारा स्वराज हमें मिल जाए मैं तो यहीं चाहता हूं तो कलेक्टर ने वापस चली ग्याम कर द तो श्री लोकमा ने की लगते पास जब पुलिस ओफीसर पहुचा अरेस्ट करने के लिए तो उन्होंने कहा कि मुझे अरेस्ट करने के लिए आप कानून जो तो किस कानून से आप मुझे अरेस्ट कर सकते हैं तो पुलिस ने कहा हमारे राजा को नहीं मिलना चाहते तो उन का IPC का कौन सा प्रोवीजन है जिसका मैंने वाइलेचन किया है और आप मुझे विरफ्तार कर रहे हैं। तो पुलिस ओफीसर ने उत्तर हो गया, वो चुपचाप वापस गया। और जॉर्ज पंचन को कह दिया गया कि ये व्यक्ति इतना पका है कि ये जो तै कर लेगा वो ही करेगा ये आपसे मिलेगा नहीं। जोर्ज पंचन बिना मिले वापस गया दिने से बिना मिले वापस को और भारत में उस समय कॉंग्रेस के अंदर यही एक तेजस्वी नेता थे शुरी टिलग जिनोंने जोर्ज पंचन से मिलने को मना करते बागी जो कॉंग्रेस के नेता थे मैंने नाम लिया रविद्ना टैगौर थे विवेश्चंद्र बनर जी थे एक बोपाल कश्न गोकले थे यह सब जोर्ज पंचन को सलामी लेके आए तिलग नहीं गए लाला लाज पक्राय नहीं गए विपिंचाद्र पाल नहीं गए का नहीं मिलना इतना अंदर तक चोट पहुचाया कि जब जोर्ज पंचम वापस जा रहा था दिल्ली से उसने का आप तो मुझे वापस जाना है तो दिल्ली से कलकता कलकता से फिर पानी के जहाद से लंग तो जोर्ज पंचम ने कहा कि ऐसा कोई व्यक्ति भारत में है जो भी अभी नहीं कर सकते तो ऐसे व्यक्ति की मांग क्या है तो अंग्रेज गवर्णर दिल्ली ने उनको कहा कि उसकी सबसे तहली मांग है कि 1905 में जो करचन ने इवीजन ऑफ बंगाल एक्ट बनाया है बंगाल को हिंदू-मुसल्मान के आदार पर तोड़ दिया है ये पंचम ने गवर्णर को कहा कि ऐसे वीर वहादूर पराक्रमी व्यक्ति का थोड़ा को संबान करो और ये बंगाल का बटवारा रद करो और भारत के इतिहास में ये पहली और आखरी धटना है जब बंगाल को बटवारा करके अंग्रेजों ने छे साल के बाद वापस फिर से एक किया और एस्ट और वेस्ट बंगाल फिर से एक हुआ और लोगमा निटिलग की इतनी जैजैकार पूरे देश में हुई उन्नी सो ग्यारे में जब बंगाल फिर से एक हो गया दिवीदन अफ बंगाल एक वापस हो गया तो सारे देश में लोगमा निटिलग के स्वादत समारो आयो जित्यों और एक-एक समारो में पचास-पचा नागरिक लोगमा निटिलग को सुनने के लिए कहीं खड़े हैं कैसे वो बोलें जो आखरी आदमी तक बात पहुंचे तो वो थंबव नहीं होता था तो शिरी तिलग चिल्ला चिल्ला कर बोलते हैं और दुश्परिणाम क्या हुआ 1911 से जब उनका ये स्वादत समारो शु क्योंकि माइक तो होता नहीं था गले में इंफेक्शन आया लंग्स में इंफेक्शन और वो इंफेक्शन इतना गंबीर था कि उसी में श्री लोगमा निटिलग की प्रत्तिय हुए 1915 से लेकर 1920 तक वो कहीं जा नहीं सके बोल नहीं सके जा थोड़े भी बोलते थे तो गदे में दर्ग होता थोड़े भी बोलते थे तो लंग्स में पानी बर जाता था और उस समय ट्रीटमेंट भी नहीं था प्लूरिसी नाम की एक दिमारी उनको हो गए उसका कोई ट्रीट प्राटी के से आएगा, इसलिए उन्होंने अपने स्वास्त को गुर्लक्ष दिया, अपनी हेल्थ को कभी द्यान नहीं लिया, और उसी चक्र में उनकी पत्ति रात दिन परेशान रहती थी, और उनकी व्रत्ति हुई उनकी पत्ति इसी जिंटा में, कि दिला कभी स्वास्त का द्यान नहीं रखते हैं लगातार प्रवास करते थे अब उस जमाने में प्रवास करनी थे गाड़ी नहीं थे तो साइकल से प्रवास करते हैं कभी साइकल नहीं होती थी तो बैल गाड़ी में बैठके प्रवास करते हैं कभी कभी बैल गाड़ी नहीं तो घोड़े पर बैठक कोड़ा भी मिलागा तो वो जो ऊंथ होता है केमल उस पर गट कर प्रवास करते थे और कुछ नहीं मिला तो प्रैदल प्रवास तो प्रवास को Grey किया ग्यांद को की स्वागत सम भॉत हो जगह जगह होते थे ते मिक्ष्ण कर पढ़ा है कि वो कोटी-कोटी रुपए, बाद में उसी फंड को नाम दिया गया तिलक स्वराज फंड, किसी आज की उस तके जब आप पढ़ेगे, तो उसमें एक जगह चप्तर है, तिलक स्वराज फंड, ये लोगमानी तिलक को स्वागत समारों में जो दाइज मिलता था, वो सारा उन तिलक स्वराज फंड, ट्वंटी-वन करोर रुपीज का था, इतना धन था, आज के हिसाब से अगर आप इसको जोड़ना चाहें, तो इसमें 300 का मल्टिप्लिकेशन करना से, क्योंकि 1920 का बंद रुपए, एक रुपया, 2007 के 300 रुपीज के बराबर, तो 300 में 21 का गुना कर ल पी श्री लोकमा निते लखनें, इकठा किया, इस देश में ढूंक गूंका, और वो फंड जब उन्हों ने इकठा किया, तो उस फंड फंड से फिर परिणाम क्या किया, उन्होंने क्या काम्म ने लगा ज़गा वो फंड उन्होंने कहा कि भारत में जो जो वस्तुông की इंडस्री शुरू कराई पूरे के पाथ वो समय में शुगर नहीं बनती थी इस देश में शुगर बनाने का कारखाना उसी फंड में से लगा हमारे देश में उस जमाने में आइरन और इस्टील के लिए कोई बड़ा प्रोडक्शन उनिट नहीं था पिलक में भारत देश क बड़े द्योगपती जिनका नाम था जम्शेट जी ताटा उनको एक दिन अपने घर बुलाया और कहा कि भारत को इस्टील की जरूरत है आप इस्टील बनाना शुरू करिए हम इंग्लेंड से इस्टील नहीं करी देगे तो ताटा जम्शेट जी ताटा ने श्री लोगपान तिलक के एक माक्य पर पूरा तिस को खड़ा कर दिया ताटा इस्टील कम कुल वो तिलक में खड़ी कर गई है इसके बजाज को एक दिन तिलक ने बुलाया जम्शेट को और कहा कि हम इकलेंड से कापड़ आयात करते हैं बारत में कपड़ा बनना चाहिए खादी का तो बनत करता है डालमिया जी को बुलाया एक दिन और कहां आप कुछ प्रड़क्शन में जाइए डालमिया जीने का ठीक है हम भी भारत के ऐसे भारत में 72 जो बिब बिसनिस हाउसे जो आज इस देश में एस्टबिश है टाटा है डालमिया है जमनलाल बजाज का बजाज ग्रूप ह ये सब की स्थापना करने में लोगमाने तिलक की बहुत बड़ी दूरी था उनीतों पंद्रे में शुरी तिलक ने ये सब शुरू किया 1920 तक वो ये करते रहे और फस्ट अगस 19.30 को उतका स्वारिद्वास हुआ मैंने बताया गंबीर बीमारी की फ्लूरिसी की लंग्स पूरे उनके खराब हो चुके थे ज्यादा बोलने के कारण गला खराब हो गया था उस समय उनकी ब्रत्व हो जी ब्रत्व से थोड़ा दिन पहले उन्होंने अपने सब कारेकत्ताओं को बुलाया उनको मालूम हो गय कि अभी मुझे जाना ही पड़ेगा तो उन्होंने का कि देखो मेरी ब्रत्व होगी तो आप मैंसे कोई रोगा नहीं और कभी भी मेरे नाम पर आसु बहान हो गया मैंने जिन्दगी में कभी अंग्रेजों की गुलामी स्मीकार नहीं किये हैं तो आप भी मेरे पच्छिनों पर चंदना आप भी अग्रेजी गुलामी स्मीकार नहीं करने आप स्वतंत्र हैं भगवान आपको आगे भी स्वतंत्र बना कर रखेगा मेरे आधर्शों का खूर नहीं करना कोई रोएगा नहीं मैं मरूंगा खुशी के साथ मुझे विड़ा करना और उन्होंने एक बहु लीवात करना उन्हों ने का कि जग्म लेने में तो बहुत कष्ड होता है ताई को भी होता है मघकर को भी होता है लेकिन व्रत्यू बहुत सहज है बहुत आसान है इसलिए उस सब की तरह से इसको बनाना और यह हुआ एक अगस्त को सुबह जब उनकी अंतिम यात्रा निकली प्राण उनके पूरे हुए तो पूरा पूरे शहर, पूरा बंबई, पूरा भारत ख़़व प्राइब ख़़व के ऐसी अंतिम यात्रा हिस्ते करोलो करोलो लोग उसमें शुआ करोलो लोग ऑने श्री तिलह की अंतिम यात्रा को भारत की सुराज यात्रा हैं कि यह हमारे देश की सुराज यात्रा है और उस स्वराजी अउत्रा में उन्होंने वही संकल दोराए जो श्रीटिलग उनको गड़पती आंदोलन के समय खाह करते थे ऐसे एक महानव्यक्ती ने इस तेश में गड़पती की इस्थापना करें ऐसे एक महानव्यक्ती ने इस देश में स्वराज जी की नीव इस्थाफित कराई आप बहुत भागिशाली हैं कि मैंने आपके मंदल में आकर श्रीप पिलत का फोटो देखते हैं मुझे बहुत दुख होता है जब मैं गर्णपती मंदलों में जाता हूँ गर्णपती की मूर्ती तो होती है तिलत की मूर्ती गायद है और उससे भी जादा दुख मुझे इस भाग का होता है कि गर्णपती मंदल वाले गर्णपती की स्थाफना करते हैं और उसमें ऐसे गंदे गंदे घटिया घटिया गाने बजाते हैं जिनको श्री तिलख्ये कभी सुना नहीं सोचा भी है, हमें शर्म है कि हम लोगपाने तिलख्ये उन सभी आधर्ष्ण को पूरा नहीं कर पाए जो गहपती या अंदोलन के माध्यां से उन्होंने भारत को समझाए थे, उनका एक बहुत महत्पर वक्तव था, जो उन्होंने अ और उसमें उन्होंने बहुत सारे प्रश्णों के उत्तर दिये थे, तो एक तारिकरता ने उनसे प्रश्ण पूछा, कि आपने बंगाली के बटवारे का विरुद क्यों किया, तो उन्होंने कहा कि अंग्रेजों ने हिंदू और मुसल्मान के आधार पर बंगाल को अगर बटवारा भारत में होगा और आगे चलेगा, तो ये भारत तो एक नहीं रहने वाला, और दूसरा एक खतरना काम हुआ था उसी समें, बंगाल का जो बटवारा किया अंग्रेजों ने, उसके बाद जब बंगाल बटवारा समप्त हो गया, फिर से बंगाल एक करना प इसका नाम है इंडियन मुस्लिम लीग, बंगाल का बटवारा समात करने के समय एक संस्था बना दिया, इंडियन मुस्लिम लीग, और यही संस्था का अध्यक्ष, बाद में मुहम्म्मद अली जिर्ना बना, और अंग्रेजों ने उस संस्था को इतना विश्भर दिया, कि जो बंगाल का वटवारा उनुने हिंदू मुसल्मान की आधार पर किया था, उस इंडियन मुसलिम लीग ने भारब का वटवारा हिंदू मुसल्मान की आधार पर कर देंगे। श्री दिलक अक्सर ये कहा करते थे, कि अगर अंग्रेज बंगाल का बटवारा करने में सखल हो गए, हिंदू-मुसल्मान की आधार पर, तो एक दिन भारत का भी ये बटवारा कर देंगे, हिंदू-मुसल्मान की आधारा, ये उनके पता चलता है, नाइटीन फिफ्टीन में उनको नाइटीन फॉर्टी सेवन दिखाई देता, इंदू-मुसल्मान की आधारा, इसलिए उन्होंने बंगाल बटवारे का बिरूद किया, लेकिन श्री तिलकी म्रत्यू के बाद इस लेश में ऐसा दुष्चक्र चला, कि गरम दल के जितने भी बड़े नेता थे, तिलक तो उनके सबसे बड़े लीड़ा थे, श्री आला लाजपत्राय, वो लाधी कांड में मारी गए, आप जानते हैं, 1947 में साइमन कमिशन का विरूट करते हैं, बगप्सीन को 1931 में फासी हो गए, मदलाल धिंगरा को 1909 में फासी हो गए, अरविंगो गोष्च जो सबसे बड़े नेता हो सकते थे, लोगमा निटिलक के बाद, क्योंकि लोग उनको बहुत मानते थे, वो सन्यास लेकर पांड़ अंग्रेजों के पुलिस 1931 में खतम हो गए, फिर उसके बाद, गांदी जी को एक बार किसी ने कहा कि देखिए, लोगमा निटिलक ने इतना बड़ा काम किया था इस देश में, अब आपको उनका काम आगे बढ़ाना चाहिए, तो गांदी जी ने कहा कि मैं लोगमा निटि अंग्रेजी भाषा का भी वहिश्कार करना है, और उन्होंने अंग्रेजी भाषा के जो स्कूल भारत में चलते थे, उनके पैरलल, उनके मुकाबले, मरधी भाषा के स्कूल शुरू किया है, आपको मालू में, पुरे में एक एजुकेशन सुसाइटी बनी, देखकन इस्थापक अध्यक्ष लोग माने तिलक्या, और डेक्टर एडिकेशन सुसाइटी को ये काम दिया गया कि जादा से जादा इस्थानों पर मरधी भाषी स्कूल ओने चेले, करनाटक में उनका अवयान आया कि कर्णर भाषी स्कूल ओने चेले, उन्तर भारत में अवयान थ इंदी भाषी स्कूल होने चेले, तो भाषा के इस्तर पर स्वदेशी, भूशा के इस्तर पर स्वदेशी, बोजन के इस्तर पर स्वदेशी, वस्तों के इस्तर पर स्वदेशी, ऐसी पूरी तिलक की कलपना थी, हर इस्तर पर स्वदेशी होना ही चाहिए और तिलक इतने स् कि कभी उन्होंने अपने वस्कुष से समझोता नहीं किया लंदन भी वो कही बार गये थे उपन्यास देने के लिए लेकिन लंदन भी वो उसी पोशाट में जाते थे जिस पोशाट में आप उनको अंदर देखते हो सिर्फर वही पगड़ी एक उनका जहपा और दोती लंदन भी उसी पोशाट में आप जानते हैं कि लंदन में ठंडी बहुत होती है दिसंबर जन्वरी फर्वरी माइनस फंटी डिगरी सेंटीग्रेट तेंपरेचर होता है फिर भी लोगमाने दिलक दोती और अपना ये बहुता और ये सिर्फर तोफी इसके अलावर कुछ नहीं बहुत अधिक हुआ तो कंबल लपेटे तो लंदन में जो भारत नासी रहते थे उनके से कई लोग उनको कहते थे कि आपको ठंडी नहीं लगती तो उनका एक ही जवाब होता था कि मेरे शरीव में स्वराज जी की इतनी अगनी जल रही है कि ठंडी कैसे लगे थे और जब लोगमाने दिलक को डोकने वाला कोई होता था लंदन में तो उनमें से सबसे पहले व्यक्ति होते थे श्री विनायक दामोदर सावर कर विनायक दामोदर सावर कर उस समय लंदन में ही थे और एक बहुत बड़ा इंडिया हाउस बनाया था विनायक दामोदर सावर करके एक सहयोगी थे श्री श्यामजी प्रश्नवर्मा श्यामजी प्रश्नवर्मा विनायक दामोदर सावर कर इन लोगों ने लंदन में फंड से कठा लिया था और वो फंड से एक भवन बनाया था और उसका नाम था India House हिंदी में नाम था भारत भवन लेगिन अग्रेजों के हाँ रजिस्ट्रेशन कराने के लिए नाम रखा था India House लोगमानी दिना जब भी लंदन गए तो वहां ठहल पे खेलते जिती आहाउट में कारण किया था? कि भारत के जो भी क kitरान्तिकारी थे सबी के लिए वो घर के जैसा था तो वहां पर बहुत सारे क vient रखान्तिकारी रहते थे अब्यास करते थे और भारत में आकर क्या-क्या काम करना है स्वाराज जी के लिए उसकी योजना अबनाया करते हैं श्यामकिक रेश्न वर्मा लौकमान तिलक को कई बार कहते थे कि आपको लंदन में ठंड लग जाएगी हमें आपकी बहुत जरूरत है तो लौकमान तिलक वही उत्तर देते कि स्वराजी की गर्मी इतनी है ठंड कैसे लगेगी तो ऐसे व्यक्ति हमारे देश की राजनीते पे होते और जितने समय वो रहे इस देश में उन्होंने अगुत काम किये तो बड़े अखवार जीवन बर वो निकान के रहे अपनी म्रत्यों तर एक अखवार का नाम था केसरी आप सभी जाते हैं वो बराटी में निकल रहा था केसरी अखवार में ऐसे अग्रेलेख हो लिखा करते थे श्री इलग कि लोग पढ़ें तो उनके अंदर खून जली ऐसी भाशा उनकी होती थी और बाहर लग के पहले अखवारों में उसकी गिंती होती थी केसरी जो उस समय 53,000 विक्ता था 53,000 उसका कॉफी विक्ती थी और एक कॉफी को 10 से 12 लोग करते हैं माने हर दिन भारत के सभा 5 लाग से जादा 5 लाग 30 से मांधियां से गाणपा की उस सब के मांधियां से सारे देश में एक अभिना उक्रांती जो उन्होंने शुरू की उसी का परिदाम था क कि गांधी जी जैसे विक्ती को ये मानना पड़ा कि मेरी गलती से मैंने गोपाल क्रश्न गोखले को अपना गुरू बनाया था लेकिन अगर तिलक जीवित हो तो मैं कहना चाहता हूँ कि अब मैं आपको अपना गुरू बानता हूँ ये 1930 में गांधी जी ने का सब लोग कहते थे कि ये अंग्रेजों का एजेंट है ये ही शब्द उनके बारे कर बोले जाते हैं वो हमेशा इस तरह के काम किया करते थे जिससे अंग्रेजों को सुविधा हो बारत के करांतिकारियों को पकड़वाने में उन्होंने बहुत लोगों को नाम बताये थे तो 1930 में जब उन्होंने नमक सत्याग्रे किया तो श्री लोगमान इटिलक के ही कारी करता गांदी जी के साथ नमक सत्याग्रे जो गड़े शोद सम्में से निकले वंदकोटी पतलक्ष कारी करता गांदी जी के साथ थे क्योंकि लोगमान इटिलक ने मृत्कियों से पहले अपन के लिए कभी जरूरत पड़े तो इसको मदद करना बागी किसी नेता के बारे में उनको भरोसा ने हुआ गांदी जी को 1937 में रियलाइजेशन हुआ उन्होंने एक खत लिखा है वो खत लोगमाने किलक जी का जो घर है वहाँ पर आजकल एक म्यूजियम है एक इसमारक है वहाँ रखा हुआ और वो खत में गांदी जी यही लिख रहे है कि मेरी गलती हुई जो मैंने गोपाल कश्व गोखले को अपना गुरू बनाया श्री टिलर कहीं भी हो आज से मैं उनकों अपना गुरू मानता हूँ और ये रियलाइजेशन गांदी जी को कब हुआ गांदी जी जब नमक सत्या गेक लिए एमदाबाद से निकले पदियात्रा करते हुए तो उनके कॉंग्रेस के जो सबसे भरोसे मंद कारे करता थे उन्होंने गांदी जी का साथ छोड़ दिया गांदी जी को जिसकों सबसे रादा भरोसा था पंडित जवारलाल नहरू उन्होंने गांदी जी का साथ छोड़ दिया पंडित मौतिलान जहरू उन्होंने गांदीजी का साथ छोड़ दिया गुपाल करश्ण गोखले तो तब जीवित नहीं थे लेकिन उनके परिवार के लोगों ने गांदीजी से किनारा कर लिया और गांदीजी ने जब नमक सत्यागरा के लिए एहमदाबाद आश्रम छोड़ा तो मात्र 72 कारिकरता उनके साथ थे लेकिन वही गांदीजी जब नमक कानूं तोड़ने के लिए सूरत के बाद पहुँचे तो बंद कोती इत्पत लक्ष कारिकरता उनके पीछे थे यह वही लोग थे जो डोक्मा ने तिलक में तयार किया और जब इनका समूँ देखा गांदीजी ने तब गांदीजी तो रियलाइजेशन हुआ कि गोपाल कर्शन गोखले में तो कोई दम नहीं है जो दम है तो वो तिलक में तिलक जी की म्रत्यूं के दस साल बार की वो संजटनिक्ता ताकुत वर है कि उसमें वन्द गोटी पतलक्ष कारिकरता है तब ही गांदीजी ने यह पतल लिखा और अपनी वलती को सुखा रहा और बाद में यही कारिकरता जो गणेश उत्तम में से निकले स्वदेश हां आंधुलन में से निकले इनी कारिकरता हों की ताकट से गांदी जी ने 1942 में भारत छोडो का नारा दिया उनको भरोसा इन ही पर था और ये कारिकरता हुनि अंत्युन दिन तर गांदी जी का साथ निबाया भारत छोड़ो अंगोलन का जैसे ही कॉल हुआ, गांधी जी गिरफतार हो गए, सारे बुड़े मेता गिरफतार हो गए, तो ये एक कोटी 20 लाग जो कारी करता थे पूरे देश ने, इन्हों ने ही पूरा भारत छोड़ो अंगोलन चलाए और यही अंगोलन की ताकत थी, कि 1945 तक आते आते, बृटिश गवर्मन को स्वीगार करना पढ़ा कि अब भारत से जाना ही पड़ेगा, अब यहां रह नहीं सकते, और ये कारी करता कैसे कैसे काम करते थे, ये जो स्वदेशी के अभियान के कारी करता थे, ये ब्रिटिश आर्मी में जोइन हो गए, कारी करता है 1944-45 में बंबई में बीटिश नेवी में रिवोल्ट हो गया आप बगावत वे नहीं और उस रिवोल्ट का दुष्परिणाम था कि बिटिश पार्लेमन्म ट्रगिया कि अभी भारत में रहने मिश्किश तो थेना में बगावत कर दी ऐसे स्वादेशी के पक्के और शक्तर कावी करता श्रीकिला के करिया थे और उन्हें ही सब लोगों की ताकत से 15 अगस 27 को भारत आजाद तो हुआ लेकिन आप जानते हैं खंडित भारत आजाद हुआ मुस्लिम लीग जो बना दिया अंग्रेजों ने वही मुस्लिम लीग भारत में ऐसा विश्वरक्षुगन गया कि उन्होंने पाकिस्तान अलग करा ही लिया मुस्लिम लीग में जो पाकिस्तान अलग कराया भारत देश से इसमें अंग्रेजों ने पूरी भूमिता निभाई और अंग्रेजों का ये था कि मुस्लिम लीग को भारत में इतना बढ़ावादोर कि ये कॉंग्रेस के हिंदू नेताओं से थोड़ी बड़ी संस्ता हो जाए तो मुस्लिम लीग का सारा फंड अंग्रेजों के यहां से आता था आपको सुनकर आश्यर होगा मुहम्मद अली जिन्ना जितना भी पैसा खर्च किया वो सब अंग्रेजों ने डोनेशन ने दिया और मुहम्मद अली जिन्ना का एक लेस्ट हैंड और राइट हैंड माना जाता था सोरा वर्दी करके वो खलकत्ता का बड़ा नेता था सुरा वर्दी जितना खर्चा किया वो सब अंग्रेजों ने डोनेशन से दिया अंग्रेजों का एक अख़वार निकलता था इस डेश में जो अभी भी निकलता है उसका नाम था The Times of India यह अंग्रेजों का अख़वार आज भी है अंग्रेजी एक कमपनी है जिसका नाम है Bennett and Coleman यह उसी कमपनी का अख़वार है तब ही से निकलता है तो Times of India की यह पॉलिसी थी कि मुस्लिम लीग का नेता छोटी से छोटी सभाता आयोजम करे तो उसको बड़े से बड़ा कोस्टा बनाकर उसकी बड़ी नियूस बनाकर Times of India के फ्रेंट पेज पर देगा कई बार ऐसी हसी आती है मुहमद अली जिन्ना को जुखाम हो गया खासी हो गई तो Times of India की फ्रेंट पेज की नियूस होती थी कि मुहमद अली जिन्ना कंज से बीमार है वो घर से बाहर नहीं निकला उसको फ्रेंट पेज के वरेज होता है और आपको मैं आश्यरी करने वाली बात बताता हूँ कि मुहमद अली जिन्ना मुसलिम लीग का नेता था मुसल्मानों का नेता वो कभी नहीं बन पाए मुसलिम लीग एक संगठन था उसका नेता था मुसल्मानों ने उसे अपना नेता कभी नहीं बना आप जानते है कारण क्या था कारण सबसे बड़ा ये था कि मुहमद अली जिन्ना रोज हंदी मास खाता हंदी मास कमस्ते पोर्थ और मुसल्मान उसको अपना नेता मान नहीं सकते जो हंदी मास का दूसरी समस्या थी कि मुहमद अली जिन्ना रोज शराब पीता था मुसल्मानों में शराब वर्जित है हंदी मास वर्जित है शराब वर्जित और तीसरा मुहम्मद अली जिन्ना का जो मुख्य धंदा था वो बियाज पर पैसे उठाने का धंदा था उसका मुसलिम धरम में इसको भी सुईकारे देए इसलिए मुसल्मान उसको अपने नेता कभी नहीं मानते आपको सुनकर आशर होगा एक बार ये जिन्ना लाहोर में मुसल्मानों की एक सभा में चला गया तो मुसल्मानों में मंच पर चड़कर इसका मुँ काला कर दे और एक गदे पर बिठा कर उसका सरकस निकाला पूरे लाहोर उसके बाद हिम्मत नहीं पड़ी लाहोर जाने का अग्वारों में खूब छपा और जिन्ना को पूछा गया कि आपके मुसल्मानी आपको नेता नहीं मानते तो आप है किसके नेता तो धीरे से उसने कहा कि मैं तो अंग्रेजों का नेता हूँ अंग्रेजों का बनाया हुआ नहीं अब आप जलत सोच सकते हैं जिसको मुसल्मानों नेता नहीं माना उस व्यक्ती की टाकत इतनी कैसे हो गई कि उसने पाकिस्तान बना दिया इस देश कभी तो मंद में ये विचार आएगा आपके बहुत दिन में ये सोचता रहा कि जो मुसल्मानों का नेता कभी हुआ नहीं दस लोगों ने जिन्दगी में कभी उसका भाशन सुना नहीं, वो इतना काकट वर कैसे हुआ, कि उसमें भारत से एक अलग हिस्सा पाकिस्तान बना दिया, बात ये है और सच्चा ही है, जो मैं आपको बोल कर जाना चाहता हूँ, और ये सच्चा ही सुनते समय किसी के दिल को दुखावा हो तो मैं छमा मानता हूँ, कि ये जो पाकिस्तान बना, उसमें मुहम्मद अली जिन्ना की भूमिका इसनी बड़ी नहीं थी, उससे ज़्यादा बड़ी भूमिका लेडी माउंट बेटन की थी, एडविना माउंट बेटन का नाम आप जाने, नहीं जानते तो जान लीजिए, वो भारत का अंतिम अंग्रेज अधिकारी जिसका नाम था, लुईस माउंट बेटन उसकी पत्नी थी, एडविना माउंट बेटन, ये पाखिस्तान बनाने का सबसे बड़ा कारण वो एडविना थी, आप जानते हैं वो क्या खेल खेला उसने, एडविना माउंट बेटन, लंदन के हैरिस कॉलेज में पढ़ती थी, जिसमें ये जिन पहा कर था, और उसी कॉलेज में, बारत के पहले प्रधान मंतरी पंडित जवारलाल नहरू भी पढ़ते थी, हैरिस कॉलेज में तीन लोग पढ़ते थे, शाथ में एकी क्लास में ध्यान देवा, जिन्न, मौम्मद अली, पंडित जवारलाल नहरू और एडविना, उस समय वो मौम्मद बेटेन नहीं थे, शादी उसकी बाद में हो, तो एडविना, जिन्ना और नहरू एकी क्लास में पढ़ते थे, और रिकॉर्ड्स और दस्तावेज बताते हैं, कि एडविना से दोनों लगे हुए थे, यह डॉकुमेंट्स बताते, और एडविना इतनी चालाट महिला थी, कि दोनों को हैंडल करती थे, इतनी चालाट, एक को सबेरे मौर्डिंग में, दूसरे को शाम दोनों को हैंडल करती, और जिन्ना और नहरू का सबसे बड़ा जो जगड़ा होता था, वो एडविना को लेकर थे, ये जगड़ा बहां से शुरू हुआ, हैरिस कॉलिक से, नहरू जी पढ़ाई करके वापस आ गये, जिन्ना भी पढ़ाई करके वापस आ गया, दोनों ने यहां इस देश में वकालत करने की कोशिश की, लेकिन चली नहरू जी की वकालत चली, नहरू जी ना जिन्ना की वकालत चली दोनों बैरिस्टर थे, उनको जिन्दगी में कभी कोई केस ही नहीं विला लगनी चली, कारण समझते हैं, कारण बिल्कुल इसपश्ट है, कि केस उसको मिलता है, जिसके जीतने की संभावना होती है, नहरू जी के बारे में सब जानते थे, कि इसको कोई दम नहीं है, जो जीत पाएगा एक भी केस, तो बकालत चली नहीं, तो नहरू जी कॉंग्रेस में जोईन हो गए, उनके पिता जी ने उनको कॉंग्रेस में डाल दिया, पिता जी का सपना था, कि मैं नहीं तो मेरा बेटा कोई न कोई दिन देश के बड़े पतपर आना उसके लिए बोतिलाल नहरू ने एक पार्टी बनाई जिसका नाम था स्वराज पार्टी और अंग्रेजों से उन्होंने तालबार करके इस देश में सरकार बनाने का काम भी किया और उनका ये कैलकुलेशन था बोतिलाल जी का कि एक ना एक दिन अंग्रेज भारत से जाएंगे मेरी स्वराज पार्टी और अंग्रेजों के बीच कोई समझाता हो जाए तो सत्ता का हस्तांतरम सुराज पार्टी को होगा और नहरु देश का प्रदान दंत्री बढ़े इस हिसाब से उन्होंने खेल खेला और उसी खेल में थोड़े दिनों में एडविना भी आ गई जब अंतिन समय आया लुइस माउंट बेटन को ब्रिटिश पार्लिमेंट से दे जा गया तो लुइस माउंट बेटन को भारत बेजने से पहले उसकी शादी एडविना के साथ करेंगे क्योंकि अंग्रेज खुफिया पुलिस थी उनको मानूं था कि नहरू और जिन्ना की वीकनेस क्या है कमजोरी क्या है अंग्रेजों की खुफिया पुलिस हर हिंदुस्तानी बड़े नेता पर नज़र रखती है तो अंग्रेजों की कुपिया पुलिस की रिपोर्ट के आधार पर एडविना को दे जा गया मौंट बेटन के साथ और मौंट बेटन को कहा गया कि तुम इसको दिखावे के लिए अपनी पत्नी सुईकार करो यह है नहीं तुमारी तो मौंट बेटन ने कहा ठीक है मैं देश के लिए इतना तो करी सकता हूँ तो उसको पत्नी के रूप में वह लाया लेकिन कभी भी लुइस माउंड पेटन ने अपनी डायरी में लिखा है कि उसने एडविना के साथ कभी भी रात में विस्तर पर शेर नहीं किया वो दूसरों को दिखाने के लिए पती पत्नी थे लेकिन असलियत में नहीं थे और जैसे ही माउंड पेटन यहां आ गया तो एडविना को कहा गया कि अब तुम तुम तुमारा खेल खेलो तो एडविना ने एक दिन नहरू को बुलाया और अगले दिन जिन्ना को बुला और कहा कि ठीक है हम लंदन में जो किया करते हैं वो यहां भी हो सकता तो नियवित रूप से नहरो और जिन्ना ने एडविना के हाँ जाना शुरू किया डालू पीना उसके साथ बैठ कर शराब पीना उसके साथ बैठ कर मिले पास कुछ फोटोग्रैप्स है कभी मैं आपको दिखाऊंगा तो आप दंग रह जाएंगे नहरो जी एडविना के साथ बैठ कर शराब पी रहे है एडविना के साथ बैठ कर सिगरेट पी रहे है एडविना को किस कर रहे है चुम्बल ले रहे है उसके साथ डांस कर रहे है ऐसे मिरे पास साथ फोटोग्रैप्स तो यह चलना शुरू हुआ खेल, आप जानते हैं कि चरित्र सबसे कमजोर कड़ी होता है किसी भी पुरुष के लिए, अगर चरित्र से कोई गिरना शुरू हो जाए, तो उसकी अंतिम सीमा नहीं होती है कोई, वो कहां तक जाएगा, कोई नहीं जानता है, हमारे भारत में एक पुरानी कहावत कही जाती है, और वो पुरानी कहावत है, if wealth is lost, nothing is lost, आपका पैसा चला गया, तो चिंता मत करिये, फिर से आजाए, फिर दूसरी बात कही जाती है, if health is lost, something is lost, आपका स्वास्त चला गया, तो थोड़ा कुछ तो गया, लेकिन last sentence है, but if character is lost, everything is lost, चरित्र गया, तो सब चला गया, उसके बात कुछ बचता नहीं, तो नहरु जी के साथ यही समस्या थी, और जिन्ना के साथ भी यही समस्या, जिन्ना और नहरु चरित्र के इतने हलके आदमी थे, कि जानते हुए भी कि वो दोनों एक ही औरत से फसे हुए हैं, वो आगे बढ़ते गए, एडविना ने दोनों को इस्तेमाल करना शुरू किया, तीन जुलाई उननीस सो सेतालीस को, नहरु जी एडविना से मिले गए, राब को उसने फोटोग्रेफ लिए, नहरु जी के बैड में फोटोग्रेफ लिए, और वो फोटोग्रेफ नहरु ज कर दिये जाए पूरे भारत में, तो आपकी क्या हैसियत होगी, और आपको जो सबसे आगे बढ़ने वाला व्यक्ति है महात्मा गांदी, उनकी क्या हालत होगी, तो नहरु जी ने एडविना को बोचा कि आके तुम चाहती क्या हो, तो उसने का कि एप पेपर है, उस पर अधार पर करना, आप इसको साइन करती है, तो नहरु जी ने कहा कि मेरी कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी से फूच ले पाँ, तो एडविना ने कहा इतना वक्त नहीं है, आप साइन करते हैं, या कल ये फोटोग्रैस ताइंस ओफ इंडिया में छपते हैं, नहरु जी सरेंड हो गए, राख को तीन बजे, थर्ड जुलाई 1947 राख को तीन बजे, उन्होंने भारत पार्टिस्तान बढ़वारे के पेपर्स पर साइन करते हैं, अगले दिन सबेरे उसने जिन्ना को बुलाए, पैट बिना गया, और जिन्ना के साथ उसने यही खेई खेला, उन्हें का मि पारूम नहीं था, कि वो बहुत शाकिर होने था है, हमारे भारत में इतिहास में, आपने सुना विश्कन्याए होती थी, विश्कन्याए, एडविना वही थी, विश्कन्याए, तो जिन्ना परेशान, अपने फोटो देख के परेशान, क्योंकि जिन्ना का फोटो तो पोटोग्रेफ्स, रिलीज मत करिये तो तुन का ठीक है आपिर फिर पेपर साइन कर दीगे तुन I जिन्ना ने कहा कि मैं तो मुसलमानों का नता ही नहीं नहीं हो। और वो अगले दिन अक्वार में आ गया कि भारत और पाकिस्तान दो अलब देश बनेंगे, पाकिस्तान मुसल्मानों को मिलेगा, भारत हिंदुओं को मिलेगा और इस तरह से देश का बटवारा हो गया। इस बटवारे में अगर आप देखना चाहें कि विलेग कौन हैं तो आपको बिल्कुल साफ दिखाई देगा। गटना क्या है? गटना ये है कि भारत पाकिस्तान बटवारा हो गया। जिन्ना के हस्ताक्षर और नहरू के हस्ताक्षर से। थोरे दिन के बाद गांदी जी को ये पता चला। गांदी जी को पता चला तो गांदी जी ने अपना सिर पीटा। आप में से कोई शायद ये बा कि जिस दिन गांदी जी का परचना के नहरू ने बटवारे के पेपर्स पर हस्ताक्षर किये उस दिन उन्हों ने अपने को पीता और उन्होंने कहा कि अपने जिन्दा नहीं रहना जाए क्योंकि मैंने जिसको आगे बढ़ाया तो इतना कमजोर निकलेगा ये मुझे नहीं मा कि आप मुझे वचन दो तो मैं मेरा एक एफिटेविट वगाने को तयार हूं और एट्विना ने मेरे साथ जो ब्लैक्मेली किया है वो सब को बताने को तयार हूँ गांदी जी ने पूचा क्या उन्होंने कहा कि मुझे भारत का प्रधान मंत्री बनवा दो गांदी जी ने कहा बस इतनी ही मांगे तुमारी उन्होंने कहा मुझे प्रधान मंत्री बनवा दो मुझे पाकिस्तान नहीं चाहिए तो गांदी जी ने कहा खीक मैं विचार करना तुमारी मांच अगले दिन नहरू को बुटाया और नहिरू उसे कहा कि देखो जिन्ना तयार है वो एफिडेविट देना चाहता है एडविना ने कुछ ब्लेकमेलिंग किया है वो पूरे देश को बताना चाहता है उसकी एक ही शर्त है कि भारत का प्रधान मंत्री उसे हो ना बोलो, तो डेरु जी ने कहा कि बापू, जिन्ना को भारत का प्रधान मंत्री तो क्या, मैं मेरे ओफिस का चप्रासी नहीं बना सकता, कार्कून नहीं बना सकता तो गांदी जी ने कहा, तुमको जिन्ना से दुश्मनी क्यों है, तुम दोनों साथ साथ पड़े, लंदन में हैरिस कॉलेज में, तुमको स्कॉलर्शिप मिली, जिन्ना को स्कॉलर्शिप मिली, साथ में जिसी स्कूल में तुम पड़े, साथ में रहे, पंद्रे साल, और तु और कोई दूसरा काहण में गांदी जी को बताया नहीं नहीरू जी ने कहा कि मैं तो प्रदान मंतरी तो क्या चपरासी नहीं बना सकता तो गांदी जी ने कहा कि फिर क्या होगा देश का बटवारा तो उन्हें ने कहा कि ठीक है बटवारा हो जा मुझे उसमें कोई आपती नहीं तो गांदी जी ने का कॉंग्रेस तो तयार नहीं है इसके लिए तो उन्हां का ठीक है कॉंग्रेस थोड़े दिन में तयार हो जाए ऐसे करके गांदी जी और नहरू जी का वारत अलाब पूरा हुआ फिर गांदी जी ने कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी की मीटिंग बुढ़ाई पंद्रे उसमें सदस्य थे उन पंद्रे सदस्यों के सामने गांदी जी ने कहा कि भारत आजाब होगा लेकिन दुख है कि बटवारे के साथ कौन प्रदायन मंत्री बने तो गांदी जी ने एक फॉर्मूला दिया कि कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी जिसको अपना अध्यक्ष चुनेगी वो भारत का प्रदायन मंत्री होगा तो वोट डालने का काम किया गया कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी में वोट डला पंद्रे लोगों ने वोट डाला तो तेरे लोगों का वोट सरदार बललब भाई पटेल के पक्ष में गया एक वोट पंदित जवारला नेहु के पक्ष में गया और एक व्यक्ती कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी में एपसेंट हो गया वो वोट डालने नहीं आए और जो व्यक्ति एपसेंट था, वो अनुग्रे नराइन सिन्ह नाम के एक व्यक्ति थे, पतना से थे बिहार से, वो एपसेंट हो गए, तो एक वोट नहरू को, तेरे वोट पटेल को, गांदी जी के फॉर्मूले के अरसार पटेल भारत के प्रदाइन मंतरी बने, क्योंकि व पापू, अगर मैं भारत का प्रदाइन मंतरी नहीं बना, तो कॉंग्रेस को तोड़ दूँगा, और तूटी हुई कॉंग्रेस से अंग्रेजों का समझोता होगा, और पावर ट्रांसफर मुझे होगी, क्योंकि अंग्रेजों ने पहले से ये तै किया हुआ, और ये बात स इसन चर्चिल और क्लेमिंट आर एटली, जो दो बड़े लीडर थे उस समय इंग्लेंड के, एटली प्राइम मिनिस्टर था, चर्चिल लीडर ऑफ दापूसिशन था, दोनों का ये मानना था, कि ये नहरू अपना ही आत्मी है, शरीर से दिखने में हिंदुस्तानी है, आत इस पर गांदी जी को ब्लैक मेल किया, और कहा कि मैं अगर सब्ता में नहीं आया, तो कॉंग्रेस को तोड़ोंगा, और अंग्रेजों ने घोशना की थी, कि कॉंग्रेस अगर तूट भी गई, तो नहरू बानी कॉंग्रेस को वो पावर ट्रांसफर करके भारत से चले आप नहरू को प्रधान मंत्री पत की शपत करवाई है, तो गांदी जी ने कहा कि में प्रधान मंत्री पत की शपत उसको नहीं करा सकता, क्योंकि मेरा दिल अब उससे हट गए है, यह जरूर है कि तुम मंत्री मंडल में आ जाओ, डिपटी प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट पे रहो ताकि नहरू के ऊपर कंट्रोल रहे और मैं तो जाओंगा नहीं ऐसे किसी समारो में जहां नहरू को प्रधान मंत्री पत्की शपद भिलाई जाएगी और आप जानते हैं कि बंदर अगस 47 को जब शपद ग्रहन समारो हुआ गांदी जी उसमें नहीं गए गांदी जी इतके गांदी जी थे करीब करीब बिल्ली से 7700 किलो वीटर दूर है नौर चाने गांधी जी दिल्ली वे नहीं थे transfer of power हुआ है गांदी जी ये कहा करते थे स्वतंत्रता नहीं आई है आजादी नहीं आई है सब्ता का हस्तांतरा हुआ है बस और जो गांदी जी बोलकर नहीं गए और वो उनके कहने में समझ में आता है वो मैं कह देता हूँ गांदी जी ये मानते थे कि गोरे अंग्रेजों की सत्ता किसी काले अंग्रेज के हाथ में आ हुए इसलिए वो सत्ता ये समारोह में शामिल नहीं हुए और आप फिर जानते हैं इतिहास आपके सामने है जिन्ना अलग पाकिस्तान का बन गया ये बन गया एक गटना पीच में और होई थी गोगी में समझा दूआ तो तो समझ में आएगा नहीरू जी का चरित पर गांदी जी को एक डॉक्तर मिलने आया एक बार और ये गटना आजादी जिन्ने से थोड़े दिन पहले किये गांदी जी कलकत्ता के पास नौखाली में थे एक डॉक्तर आया वो डॉक्तर ने गांदी जी को पर्चे दिया तो गांदी जी ठीम को मेरी संकल्ख गांदी जी ने डॉक्तर को का कि मेरी बाड़चीत में कोई दीसरा जरूर रहता है जो उसको नोट करता है लिकलता मैंने आपको क्या कहा आपने मुझे क्या कर। और रेका वो कौन ठेक्ती है और उनने का मेरा सख्रेट गी प्यारे लाल वो भी यहां रहेगा तो डॉक्टर ने का ठीक है उससे मुझे कोई बंदा नहीं माये जी तक्क्रीत नहीं आप बुला लू तो प्यारे लालजी को बुलाया और घांधी जी ने कहा कि मैं ओर यह बात करेंगे एक एक शब्द लिखना प्यारे लालजी बहुत फास्ट लिखते थे शौट हेंड में लिखते थे बाद में उसका टरंस्क्रिप्शन कर दे तो डॉक्टर ने जो बताया गांदी जी को गांदी जी परिशान हो गए वो सुनके उन्होंने कहा कि मौम्मद अली जिन्दा का मैं डॉक्टर हूँ और यह जिन्ना बहुत जल्दी मरने वाला है गांदी जी ने पूछा क्यों तो उन्होंने कहा इसको बौन टीवी है इसकी रीर की हक्ति पूरी गल चुकी है इसका नर्वस सिस्टम ज़्यादा दिन काम नहीं करेगा तो गांदी जी ने कहा कितने दिन जिन्दा रहेगा तो डॉक्टर ने कहा हो सकता है दो-तीन महीने भी जिन्दा ना रहे तो डॉक्टर को पूछा गांदी जी ने आप क्या चाहते हैं तो उने का मेरी एक्षा है कि आप किसी तरह नहरू को समझा दो दो-ती महीने ये जिंदा रहेगा इसको भारत का प्रदान बंत्री बना दो देश का बटवारा तो नहीं होगा तो गांदी जी ने का कि तुम्हारी ये बात में अगर सच्चा ही है तो मैं जरूर प्रयास करोगा फिर उन्होंने महरू को बुलाए और कहा देखो महरू ये मरने वाला है जिंदा जादा दिन जिंदा नहीं रहेगा इसको बोन टीवी हो गई है इसका डॉक्टर कहता है कि दो-तीन महिने से ज्यादा जिंदा नहीं रहेगा तुम क्यों अड़े हुए हो इसको प्रदान मंत्री बन जाने दो दो-तीन महिने के बाद तुम बन जाना देश तो एक रहेगा तब नहरू ने फिर वही बात है कि मैं जिन्ना को मेरे ओफिस का चपरासी नहीं बना सकता प्रधान मंत्री कैसे बनने नहीं तो नहरू की जिद और जिन्ना का ब्लैक मेलिंग ये दोनों मिलकर भारत का बढ़वारा कर गए और इसमें भारत पूटा भारत और पाकिस्तान दो अलग देश बने किसी सिद्धान्त के आधार पर नहीं कोई विचार के आधार पर नहीं सिर्फ प्रधान मंत्री पर की कुर्सी के खारण और मैं अभी सब लोगों को ये बोलता हूँ कि नहरू जी तो स्वर्वासी हो गए 1964 में लेकिन उनकी आत्मा अब भारत के उन सब नेताओं में प्रवेश कर चुकी है जो पुर्सी के लिए कुछ भी करने के लिए हो तो मर गए 27 में 1964 और आप में से शायद कोई जानता है या नहीं नहरू जी की म्रत्यू बहुत ही दुखर थी उनको सबसे खराब वो बीमारी हुई थी जिसको सेक्स्वल ट्रांसमेटिट डिसीज का आजा STD आज का AIDS कह सकते हैं STD उनको था और उनकी म्रत्यू के समय जिस डॉक्टर ने उनको एग्जामिन किया था वो बताता है कि नहरू जी का शरीर सड़ गया कीड़े पढ़ गय थे बहुत दुखत म्रत्यू के समय उनके परिवार की जो महिला उनके साथ में थी उसकी लिखी वोई डायरी में ये है कि नहरू जी के अंग सड़ गय थे शरीर के कीड़े पढ़ गय थे उसमे इसलिए वो प्रदान्वंसरी पत से छुट्टी लेकर दह जिन्ना का क्या हुआ भारत पाकिस्तान जैसे ही अलग होए उसके लगवद साथ में महीने में जिन्ना बर गया बटवारा हो गया 14 अगस 207 और इसके ठीक साथ में महीने में जिन्दा पढ़ जाए तो उदर पाकिस्तान जिसने बनाया वो पाकिस्तान का बजा नहीं ले पाए और पाकिस्तान जिनके लिए बनाया वो पाकिस्तान कभी गए ने आप जानते हैं पाकिस्तान बनाने का जो सबसे रहा लॉजिक था वो ये कि भारत में रहने वाले मुकलमान वहां जाएंगे और उनके लिए पाकिस्तान बनेगा वो यहां से गए नहीं वो यहां है शिया हो चाहे सुननी हो वो भारत में ही है वो पाकिस्तान गए नहीं और ज पकत्त के उपर जबर्जस्तियत हो गिया है है आज पाकिस्तान क्या है आप जानते हैं इस सारह पाकिस्तान ऐसी समस्याओं से घिरा हुआ है जो उसके जनन से शुरू हुई उसी का दुष परिनाम है कि आज तक उस देश पही लोकतंत्र नहीं रह पाया प्रजातंत्र नहीं रखाया, हमेशा किसी सैनिक ने उसका साशन किया और आज भी आप जानते हैं परवेज मुशर्रफ उनी सैनिकों का रूख है जो जिन्दा के दुआरा पल्लवित और पोशिद हो लेकिन भारत को एक बड़ा नासूर दे गए और वो नासूर ये भारत के तीन गिले एक जिन्ना, नहरू और एडविना ये तीन गिले इनको मैं मांता हूँ भारत के बटवारी के लिए जिन्मेदा इतिहास के सारे डॉक्मेंट्स यही बताते हैं और यह जो सतन हो गया कहानी उस कहानी के बारत की अछानी ये है, कि पाकिस्तान को चलाने हम ़खा ज़ो सहिनिक साशच हूए, उन्हों में ये प Insurance कर रखा है, कि भारत को एक ना एक दिन वैसे ही तो लो ना है, जैसे भारत में पाकिस्तान को तो. आप जानते हैं 1971 में बारत के सेनिकों ने बंगला देश अलग करा दिया और वो अलग हुआ उसका गर्द पाकिस्तान को है तो पाकिस्तान कहता है कि हमारा बंगला देश अलग हुआ तो अब हम भारत का जम्मू कश्मीर अलग करेगे इसके लिए 71 के बाद से जितने भी पाकिस्तानी शाशक हुए समने आतंक बाद जम्मू कश्मीर में होना चाहिए अलगाव बाद जम्मू कश्मीर में बढ़ना चाहिए उसके लिए काम किया है धन भी दिया है और अपने सेनिक भी दिये है और वो आतंतवाद और अलगावाद जो 72 से चालू है जम्मू कश्मीर में वो आज इतना बड़ा नासूर है कि भारत के साथ हजार से जादा सेनिकों की मृत्यों हो चुकी है या शहादत हो चुकी है जम्मू कश्मीर को भारत में बनाई रखे जम्मु कश्मीर भारत में रहे उसके लिए सम्विधान हमारे देश में बदल किया गया एक आर्टिकल जादा गया 370 जो दुनिया के किसी सम्विधान में आपको नहीं मिलेगा उस आर्टिकल के अधार पर जम्मु कश्मीर को एक देश का दर्जा दिया गया है आप जानते हैं भारत का सुप्रीम कोट कोई भी पैसला सुनाए जम्मू कश्मीर में वो लागू नहीं होता भारत की संसर्थ में कोई भी कानून बनाया जाए वो जम्मू कश्मीर में लागू नहीं होता इस हमारी संसत जब कानून बनाती है उस कानून का पहला पन्हा आप पढ़े ड्राफ्ट जिसको कहा जाता है उसमें पहले ही वाणियों में लिखा जाता है Accepting jambu in Kashmir ये कानून बनाया जा रहा है जambu Kashmir को छोड़कर हमारी संसत्म में आजा दी के बाद ऐसे हदारों कानून बनाए है जो आपके आमपर लागू है मेरे आउपर लागू है लेकिन जambu Kashmir पर लागू नहीं है वो कानून और आप जानते हैं, बहुत साल तक तो जम्मू कश्मीर के मुंख्य मंत्री को सद्रे दियासत नोला जाता था, महने जिसको हिंदी में पुधान मंत्री कहते हैं उनका घंड़ा अलग है, भारत का घंड़ा अलग है, उनका कानू अलग है, भारत का कानू अलग है, उनका सम्मिधान अलग है, भारत का सम्मिधान अलग है, फिर आप बोलिए कि जम्मू कश्मीर इस दा इंट्रिगल पार्ट ऑफ इंडिया, ये दुनिया का सबसे बड़ा ज आपको सुनकर हरानी होगी कि भारत की सरकार आपके लिए कोई भी खर्चा करें तो उसकी पाई-पाई का हिसाब कम तोलरंड ओडिटर जर्णल ऑफ इंडिया रखता है लेकिन जम्मू कश्मीर पर हजारों करोड रुपए हर सार कर्च होता है उसका हिसाब किसी के पास नहीं कि दिल्ली में नहीं रखता जाता है वो जम्मू कश्मीर में रखता जाता है फिर जम्मू कश्मीर को पत्र गया हमारा वहां से वापस आगया कि यह हिसाब हम किसी भी भारत पासी को बताने के लिए मजबूर नहीं पाकिस्तान वहां आतर्मवादी बेशता रहता है फुरा पात करता रहता है उनके लिए पैसा उतलब कराता रहता है अब आप सोचेंगे कि पाकिस्तान में इतना दम है कि वो साट सार से आतर्मवादियों को बेचके पैसा कर्च करके इसको चलाई रख सकता है तो आप सब करने के लिए अमरीका उक्सातर है अमरीका पाकिस्तान को पैसा बेजता है वो पाकिस्तान पैसा जम्मु कश्मीर में बेजता है और वो लश्कर-ए-तयवा, जैशे-महंबल, हर्कत-ul-अंसार, हिस्बुर्-मुजाहिदीन जैसे खतरनाक संगठना वो पैसा मिलता है और व उसमें काम करने वाला एक भी आतत्यवादी जम्मु कश्मीर का नहीं है, वो सब भिदेश से आए हो थैंगे, भारत की आर्मी कहती है कि कुछ पंद्रह सौ से दो *** आतत्यवादी कश्मीर में है, वो सब पाकिस्तान से आए हैं, आफञ्वानिस्तान से आये हैं, या कहीं और पैसे पर काम करते हैं और हमारी सरकार की कैसी विचित्र है जबू कश्मीर में एक संगठर है जिसका नाम है हुर्यत कॉंफरेंस ये छोटी-छोटी पार्टियों का एक बड़ा समूँ है इस हुर्यत कॉंफरेंस में एक आत्मी है उसका नाम है यासीन मलिक अगर कोई अच्छा घासा हिंदुस्तानी उसको एक झापड मार दे तो जमीन पर तीन पंटियां खाए इतना कमजोर आत्मी है उसको भारत सरकार ने सुपर हीरो बना रखता है क्यों भारत सरकार जब भी बाच्चीत करती है तो यासीन मलिक से बाच्चीत करती है और इस चक्रमे अगवारों में नाम आता है टीवी पे नाम आता है वो चर्चा में चड़ता ही चला जाता है वो चर्चा अमेरिका तक जाती है तो अमेरिका से सीधे पैसा उसको आना शुरू हो जाता है आप पूछेंगे जी अमेरिका को क्या इंट्रेस्ट है बारत का जो जम्मू कश्मीर है ये अमेरिका को चाहिए पाकिस्तान के लिए तो ये बेकार का है मैं आपको सच बाप बता हूँ क्योंकि पाकिस्तान ने जो पाक अपूपाइट कश्मीर ले रखा है उसी को वो समाज के नहीं रख पा रहा है जम्मू कश्मीर को क्या है ये अमेरिका को चाहिए जम्मू काश्मीर की सीमा से चीन की सीमा लगी हो ले और अमेरिका और चीन का पुरा न जगड़ा है अमेरिका और चीन एक दूसरे के जबरदस्क दुश्मन है तो अमेरिका की योजना है कि चीन पर एक दिन हमला करना है जैसे इराक पर किया वो हमला करने के लिए अमेरिका के जहाजों को एक ऐसा ग्राउंड चाहिए जहां से हवाई जाज उड़े और चीन पर जाकर मिसाइल डाले और वो इस्थान जम्मू में है इसलिए अमेरिका को यह चाहिए तो अमेरिका बंदूग चला रहा है पाकिस्तान के कंदे पर रखे और यह बंदूग है कि जम्मू कश्मीर भारत से अलग हो जाए पाकिस्तान समान नहीं पाएगा पाकिस्तान यह अमेरिका को दे देगा अमेरिका फिर वहाँ सैनिक अड़ा बनाएगा और वो सैनिक अड़ा एक दिन चीन के खिलाफ काम आएगा ये है राजनीत अब आप बोलेंगे जी अगर ये राजनीत चल रही है भारत को बरबाद करने के लिए तो आप पूछेंगे जी हम क्या करें आप क्या करें मैं आपको एक विनम्र दिवेदर करने आए कि आप क्या कर सकते हैं इस पूरी राजनीत को सारे देश से खतम करने के लिए और जम्मू कश्मीर को सचमे भारत में वापस लाने के लिए अगर आप कुछ कर सकते हैं तो जानते हैं क्या आप मैंसे जितने भी नागरिक यहां खड़े हैं कभी भी जम्मू कश्मीर घूमने के लिए मत जाए है आप परिशान हो गएंगे यह सुख जाए आप कहेंगे जी दुनिया का सबसे बड़ा स्वर्ग है दुनिया का सबसे खूब सुरत इस्थान है हम जिन्दगी बर पैसा कमाते हैं बचाते हैं जम्मू कश्मीर घूमने जाएंगे और राजीर दिक्षित बोल रहा है कि जम्मू कश्मीर घूमने मत जाएए मैं यह बात पूरे जम्मू कश्मीर का चार बार प्रमास करने के बात पहरा हूँ चार महीने में जम्मू कश्मीर में रहा मैंने जो देखा वो आपको मैं बता रहा हूँ आप यहां से याक्री और परेटब बनकर जम्मू कश्मीर जाते हैं तो आपके उपर सबसे ज़्यादा टेक्स जम्मू कश्मीर की सरकार लगाती है जो भारत में कभी नहीं लगता वो सारे के सारे टैक्स का पैसा कुछ हातों से होता हुआ आतन कुवादियों तक पहुचता है सरकार में उनके आदमी रहे हुए आतन कुवादियों आप जानते हैं थोड़े दिन पहले हमारे भारत में जनु कश्मीर के एक आदमी को फासी की सजा हुई है उसका नाम है अफजल गुरू यह कश्मीर का है और इसमें भारत की संसत पर हम्रा करने का पूरा प्लैन बगाया था सुप्रीम कोट ने उसको फासी की सजा दे दिये लेकिन उसको फासी अभी तक नहीं हो रहे हैं कारें समस्ते हैं उस अफजल गुरू को बचाने वाले सरकार में बहुत बड़े बड़े दोग बैखे हैं और थोड़े दिन पहले तक हमारे भारत में एक ऐसा माहूर बनाया गया कि अफजल गुरू की जो फाइल है वो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कराम ने रोग रखी है डॉक्टर अब्दुल कराम ने रिटायर होने के बाद जो पहला स्केटमेंट दिया हो ये कि मेरे पास आज तक अब्दुल अफजल गुरू की फाइल आई ही नहीं रोगने का तो प्रश्नी नहीं तो कहां है वो फाइल? वो फाइल भारत सरकार के ग्रह मंतराले में है जिसका मंतरी है शिवराज पाटे उसके पास वो साहईल है राश्रमती तक बेजी नहीं गई क्योंकि बेज ली आद देजाती साहन हो जाता हूं पासी हो जाता है तो आफजल गुरू को बचाने वाले लोग भारत के ग्रह मंत्राले में ग्रह मंत्री की ऐसी अपने हैं, आप किस आतनगवाद को उचलना चाहते हैं इस देश में जरा सोचें। मेरा कहना बहुत इस्वश्श्ट है कि आतन्गवादियों की मदद करने वाला ही अगर ग्रह मंत्री है इस देश का तो कौन से आतन्गवाद से आप लोगना चाहते हैं इस देश शिवराज काटिल के पास फाइल है अफजल गुरू की और वो फाइल वो आगे बढ़ने नहीं देना है क्योंकि अफजल गुरू को फासी होगी और वो फासी होनी नहीं चाहिए क्यों क्योंकि अफजल गुरू एक ऐसे समूब का सदस्य है जो आतन्गवाद के नाम पर भारत सरकार से पैसा लूट रहा है और जम्मू कश्वीर के नेताओं को बाठ रहा है एक बहुत बड़ा खौकश और सिंडिकेज बना हुआ दिल्ली सरकार से हजारों करोन रुपए जाता है जिसका कोई अकाउंटिंग नहीं है मैंने आप से काम वो अफ़ल गुरू जैसे लोगों के हाथ में ही पहुँचता है और वो भी जम्मू कश्वीर के मुख्य मंत्री से लेकर समाम दूसरे मंत्री और अधिकारियों में बढ़ता है वो सारा पैसा आतन को बाठ रोकने के नाम पर जाता है और हम उसमें कैसे मदद करते हैं हम जब कश्वीर भूमने चले जाते हैं भूमने में जितना पैसा आप फ्रच करते आते हैं वो जाने अंजाने आपका पैसा किसी ने किसी तरह आकन को आदियों के हाथ में पहुँच जाता है क्योंकि सरकार ना उनके लोग पेखे। मैंने इक दिस सोचा कि आर्वी जब युद्ध लड़ती है तो उसका पहला टार्गेट होता है कि दुश्मन की सप्लाई लाइन काटो तब युद्ध जीते। तो मेरे मन में आया कि जम्मू कश्मीर को जो सप्लाई लाइन है एक तो सरकार की है और दूसरे आप जैसे लोगों की है जो हर साल जून माई के पहिने में गूमने के नाम पर वहां जाते हैं हजारों करोड खर्च करके आते हैं वो पैसा उनको मिलता है और वो पैसे से उनका आते नुमाद पलता है मेरा ऐसा मानना है कि बारतिय नागरी जम्मू कश्मीर का प्रबास करना अगर बंद कर दे एक-दो साल के लिए ही बंद कर दे तो समाज में जो पैसा वहां पहुँच रहा है वो बंद हो जाएगा जम्मू कश्मीर जख मार के हिंदुस्तान में वापस आजाए क्योंकि उनकी दम नहीं है आप पैसा देना बन कर दो और ये तबी संबद है जब आप जम्मू कश्मीर में घूमने के लिए जाना परन कर दे हर साल लाखों करोरो हिंदुस्तानी वहां जा रहे हैं और वहां एक बड़ा मंदिर है वैशनो देवी का वहां बंथा देख कर आ रहे है करोन रुपया उस मंदिर को दान में जा रहा है और वह वैशनो देवी जी का श्राइन बोर्ड है वह पता नहीं कहा पैसा खर्च कर रहा आपको कुछ माले है मेरी आपको भिनंती है माता जी की पूजा करनी है दुर्दा माता की तो हुबली में भी है मेरी ढशनो देवी में ही क्या है पूजा हो सकती है और भार坡 में तो कणक्ण में भगवां है तो जम्मू आपको प्र्दा में भगवां है तो जिस दिन भारत के 110 कोटी नागरिक एक साथ यह एलाइन करतें क्या हम जम्मू कश्मी तक तक नहीं जाेंगे जब तक कि आतंक वाद खतम नहीं होता मैं आपको गारंटी देता हूँ एक दो साल जादा नहीं आतंक वाद खतम हो जाएगा ये तो मेरी आपको मिलती है और दूसरी एक मिलती है अभी जानते हैं जब्व कश्मीर में एक नए थेल शुरू हुआ है वहाँ के लोग कंडे पर रखके शौल लेले के आते हैं और आपके हुब्ली में बेच बेच के हजारों लाखों रुपर लेके जाते हैं आप जानते भी क्यों वैसे कौन आतंक वादी है और कौन सच्चा हिंद्व पश्मीने के शौल दस दस हतार रुपई के इस उबली में बेचने के लिए हर साल जम्मू कश्मीर के लोग आते हैं और यहां बेच कर जाते हैं आपका पैसा बहाँ पहुँचता है तो जम्मू कश्मीर से अगर कोई आया हुआ है तो हाथ जोड़कर उसको बिंती करिए कि हम तुम्हारा शौल तब तक नहीं खरीच सकते जब तक कि जम्मू कश्मीर गोशना ना करे कि हम भारत के अभिन अंग है हम नहीं खरीच सकते बात खतम होगा तो उनका सामान यहां विकना बंद हो जाए आप लोग जो करोड़ों की संख्या में हर साल जम्मू और कश्मीर गारे वहां जाना बंद कर दीजे आतनकवाद की समस्या हल हो जाएगी क्योंकि आतनकवाद की समस्या पंजाब में जो हल होई वो इसी तरह से है पंजाब में भी आतनकवाद था और वो हल किया गया वो इसी तरह से कि भारतवासियों को पंजाब के पुलिस आफिसर्स ने कहना शुरू किया यहां आना बंद कर दो अमरसर के बंदर में मत्ठा टेखना बंद कर दो गुर्दवारे में और तमाम गले जाना बंद कर दो भारतवासियों ने जाना बंद कर दिया पंजाब पूरा सूना हो गया आतनकवादियों की रिल की हटी तूड गई क्योंकि अम्रसर का जो गुर्दवारा है वहीं से सारा थन पंजाब की आतनकवादियों को जाया करता था और अम्रसर का गुर्दवारा ही पंजाब की आतंग वाजियों का सबसे बड़ा केंद्र और अट्ड़ा बना हुआ था जहां पर आपरेशन गुलू इस्तार करना पड़ा तो पंजाब का आतंग वाज इस तरह से हद वाज़ू में भी हो जाएगा कश्मीर न भी और एक पार यह हो गया तो भारत का एक नासूर हमेशा के लिए फ़कम हो जाए और एक छोटी सी आखरी विरंति आपको में करना चाहाँ है वह विरंति यह है कि जम्मू कश्मीर पाकिस्तान को नहीं अमेरिका को चाहिए इसको ध्यान रखे इसका माने अमेरिका से सावधान रहने की ज यह है कि मेरी सरकार गिरे तो गिर जाए वैं दोस्ति अमेरिका के साथ नहीं चोड़े आप जानते हैं सरकार चलने वाली जो लेफ्ट पार्टी जै उन्होंने धंकि दे दी है कि अमेरिका के साथ पर्माणों करार पर आपने बात आगे की हम समर्थन वापस ले गये सरकार तो प्रदान मंतुरी ने आज कह दिया सरकार गिरे तो गिरे हम अमेरिका से दोस्ती नहीं तोड़ेगे मानि परमाणू समझोता हम अमेरिका के साथ करेगे ये अमेरिका परमाणू समझोते के नाम पर हमारा हाथ पकड़ रहा है थोड़े दिन में ये गर्दन पकड़ लेगा क्योंकि अमेरिका का चरित रही ये ही है जिस से अमेरिका ने दोस्ती की है उसी को बरबाद पुषो आपको मालू में सद्दाम हुसैन 1980 में अमेरिका का दोस्त था और सद्दाम हुसैन को एराट का राश्टोपती अमेरिका ने बनवाया और वही सद्दाम हुसैन को अमेरिका ने मरवाया वह अभी हमारी आहां के सांगे एक छोटा सा देश है वियतनाम, वियतनाम अमेरिका का दोस्त था 1960 में, फिर 1970 के आस्पास इसी वियतनाम को अमेरिका ने वं गिला है और बर्बाद कर दिया उस देश, तो अमेरिका की दोस्ती बहुत खतरना सी, और मैं तो लोगों से सीधी भाषा में ये कहता हूँ, कि जो जीव जन्तू होते हैं, उनसे दोस्ती नहीं की जाते हैं, कोबरा साफ है, उससे दोस्ती नहीं हो सकते हैं, दूरी रहना अच्छा है, कोबरा साफ से भी जादा खतरनाक रसल स्वाइपर और करेत होता है, उससे दोस्ती नहीं होती है, पता नहीं कब पलग बार कर दे और आ कर सकते हैं आप सब भारत खासी वे पर एक काम कर सकते हैं बौंगा के लिए सप्लाई लाइन भारत से बनी हुई है उसको भी तोड़ दुआ है क्योंकि यहां से पैसा अमेरिका जा रहा है अमेरिका पाकिस्तान को दे रहा है पाकिस्तान जमू कश्मीर के अतंक वादियों को आप बोलेगे जी यह पैसा अमेरिका कैसे जा रहा है बारत में अमेरिका की साड़े चार हजार कंपनिया धंदा कर रही है प्रक्तिको लागोगेट, फॉलिक, व्ट colony, व्टेंध, गैंबल, रैकेड़न, पॉल्में, जॉँसिन्-शोर, पॉल्में, उसी सारे चारंप्या दार कंपनिया। इमका मात हम खरीदी कर रहे हैं, हम इन केंपनियों को हर साल 2,0. founded रुपर दे रहे हैं। क्या करना इसके लिए इसके लिए वोई करना है जो लोगमाने दिलक्ता सूत्र था 1905 में लोगमाने दिलक्तने का कि स्वराजी चाहिए तो अंग्रेजी माल वहिशकार करो मैं दोख्यार साथ में आपको कहने आया कि स्वराजी को सुरक्षित रखना है तो अमْरी की माल का वरिषक आ है आप बोलेगे दिया अर्देशी आमेरिका के साबून हमारे घर में है शैंपू हमारे घर में है उनका बनाय हुआ hoodie तियूमा बटरप्लाई लोटो कोल्ड ये साब अमेरिका का है रे बेन का चश्मा अमेरिका का है बहुत सारे सामान हमारे घर में हैं, ये सब खरीदना बंद कर दो आज़ और सच्वे गातपी उत्साब के लिए आप अपने को अधिकारी समस्ते हो, तो श्रीक लोक्मा निकिलक की तरह से अंग्रेजी और अमेरिकी सामानों की होली जलाब है, आग लगा दो, तो लोक्मा नि आग्ति बचाओं, अंधुलन की तरफ से पत्रक बनाया गया है, कंदा पे है, मराथी में भी है, हिंदी में है, वो बत्रक आप ले दो, उसमें पूरी महिती है, क्या-क्या वस्तु अमेरिका और विदेश से आती है, वो खरीदे में नहींता, पेप्सी कोला, ठोका पोला प कुछ नहीं मिलता तो शुद्ध नीर पियो पेप्सी कोट से अच्छा तो इस गणपती उस सब के समय में आपको एक सुत्र देता हूँ पेप्सी कोट पुडिय बेडिक यंडीर पुडियरी, मजिगेर पुडियरी, हाल पुडियरी, कप्पिन हाल पुडियरी, पेप्सी कोट पुडियरी, ऐसे ही कॉलिगेट क्लोजप पेप्सो नेंट उप्योग माण देडिक, क्योंकि अमेरिकन है तो आप बोलिंगे क्या करना, बेविन कटी उप्योगी सी, ब महसूर संदर्ट, चंद्रिका, मेडिमिक्स, स्वदेशी सोब है, उसको फ्योकर, बूट और चपल, जो भी है, वो हुबली के किसी कारीगर से खरीदो जो हाथ से बनाता है, बाटा कंप्पुनी का कभी मत खरीदो ये अमेरिकन है, बाटा, बेसी, एडिडास, क्यूमा, बटर अपलाई, ये साल अमेरिका है, जास्ती से जास्ती अमेरिकन मस्तु वहिश्का, ये अगर आपने किया, रेडे लक्ष कोटी रुपाई देश को लाब होता है, और अगर अमेरिका को ये धन नहीं मिलेगा, वो पाकिस्तान को नहीं दे सकता, पाकिस्तान को धन नहीं मिलेग उसकी ताकत नहीं कि वो भारत में आत्मकवाद चला सकते। तो हम इसमें इतना समाधान को कर सकते हैं। मेरे एक दोस्त है, उनका नाम है शिव खेडा। वो एक बहुत अच्छी बात करते हैं। वो कहते हैं कि भारत की कोई भी समस्या के समाधान में, अगर भारत वासी शामिल नहीं है, तो वो सब भारत वासी समस्या का हिस्सा है। अगर आप इस देश से आत्मकवाद मिटाना नहीं चाहते, तो आप आत्मकवाद का हिस्सा है। अगर आप गरीवी भुक्मरी बेकारी इस देश के दूर करने नहीं चाहते तो आप भी गरीवी भुक्मरी का हिस्सा है बने जो समस्या है उसको हम समाधान करेंगे भगवान उसके लिए हमें मदब करेंगे तो हम समस्या के समाधान के रूप में अपने जीवन से अमरी की चीज वस्थों का बहिशकार करें अमरी की दवाओं का बहिशकार करें अमरी की जो भोजन आया है पीजा, अबर्ज़र, हॉट डॉग, कोल डॉग ये बहिशकार टॉग, कुई भी अमरी की वस्थों नहीं बाel और आप मेंसे किसी का भी कोई मिल्टर, बेटा, बेटी अमेरिका में है उसको हाठ चोड़कर मिल्टी करें कि भारत में वापस आओ तुम्हारी भारत माता को जरूरत है अमेरिका को इतनी जरूरत नहीं है तुमार तो ऐसा एक अव्यान पूरे देश में चले जो श्री टिलक ने चलाया, 1905 में वो 2007 में फिर चले ऐसी भावना के साथ लो ये सब कहने आए आप कहेंगे जी, अमरीकी कॉल्गेट क्लोड़ अप और उनका पेपसी कोप तो हम आसानी से वहिशकार कर सकते लेकिन अमरीकी दवाउं ता वहिशकार कैसे चले बहुत लोग कहते हैं कि अमरीकी दवाई नहीं खाएंगे हम तो मर जाएंगे, कैंसर से, डाइबितीस से, हरक टैक से मैं आपको निवेदन ये करने आया कि आप सारी अमरीकी अग्रेटी दवाई खाना बंद कर दो आपको कोई भी बीमारी नहीं मार सकती आपके घर में, आपके रसोई में, आपके किचिन में इतनी अच्छी दवाई हैं, जिनका उप्योग आप करके बीमारी से बच सकते जैसे हरक टैक की बीमारी है, जिसके लिए अमेरिका से बहुत दवाई आती है बंद कर दो, उस हर्टेटेक से बचने का सबसे अच्छा ओशन हमारे घर में है, हमारे घर में एक सोरेकाई है, सोरेकाई, सोरेकाई रस, मराटी में उसको कहते हैं दूदी भोप्रा, दूदी भोप्रे का रस पीना शुरू कर दो, तीन महिने के बाद आपको हर्टेक की बीमा बारत में योग और प्राणयाम सिखाने वादे संथ है स्वामी राम देश तीन लाख लोगों का उन्होंने हिर्दे घाथ ठीक कर दिया दूदी गोप्ले के रस सोरेकाई के रस आप भी करते हिर्दे घाथ के लिए कोई डॉक्टर के पार जाने की जरूरत नहीं दूदी पर खाना शुरू करो तीम मैंने में डाइबटीज में इंसुलिल लेना ही नहीं पड़ेगा आप बोलते हैं जो जॉइंस पेन है जिप जॉइंस में पेन है इसके लिए क्या दवा है इसके लिए सबसे अच्छी दवा है सुननाद नीरू सभी घर में सुननाद नीरू पाहे लोगों बोलगा 15 साल से मैं यह एक्सपरिमेंट कर रहा हूं मैं थे बीच पर त्रिफला चूँपर सुननाद नीरू पर सोरे काईरस सोते काईरस कुंबड काईरस बदनी काईरस यह सबी रसों पर एक्सपरिमेंट करके मैं बता रहा हूं कि वंदुलूर नदवत्त रोग समाप्त करने का ताकत हमारे किचन में हैं घर में हैं और शबीर आवश्यक्ता नहीं है माईटी हो नीचे और आपके सबसे खराब रोग कैंसर का भी रोग आप ठीक कर सकते हैं जो देशी गाय होती है ना स्वदेशी गाय बारतिय गाय इसका मूत रगर आप नियमित रूप से पिये हैं और हर्शन रस्ट हर्शन टर्मेरिक जो ताजा पाज़ाता है उसको पीस कर चक्ति बनाकर रस निकाले उसमें जेंतुक मिक्स करके लेने लगे हैं तो गाय का मूत देशी गाय का मूत और हर्शन रस्ट चार महीने जो आपने दे दिया कैंसर के मरीज को बहुत आराम आजाएं आसानी से लिकर से यह सब महिती हमारे आयुर्वेट में हैं अश्टांग हिर्दय में हैं बड़े-बड़े ग्रंदों में हैं आप सिर्फ ले लीजे महिती अब बहुत लोग कहते राजी भाहित आपने को सब पढ़ाये हमको जो महिती नहीं है मैंने ले सकते हैं गारी में हैं इन पुस्तकों में बंदनूर नलवत तेंट रोज समाप्त करने का महिती हैं काय के मूतर से मैंतिय बीच से बदनी का ही रस कुंबड का ही रस सोंते का ही रस और जो मैं आपको दूसरी महिती दे रहा था श्री दिलक के बारे में स्वधेशी गननला में है आप ले लीजे़ उस तरको मेरा कॉपी नहीं है सबको कॉपी करने का राइट है आपको अच्छी लगे आपके नाम से प्रकाशिद करिये हंड़ी हंडी नगर नगर पचार करिये देश का काम होगा मैं ये देश के लिए करबा हारिए और ये जो व्याक्यान म मैंने आप तक दी, वो महिती जादा से जादा लोगों तक पहुँचे और देश की समस्याओं का असली जनम कहां से हुआ और कैसे हम इनका निदान करें, वो सब के समझ में आए, तो शायद ये गरपती उत्सब मनाना हमारा सार्खन हो जाए, गरपती उत्सब की सबसे बड़ी सार्थकता है, कि जैसे आजादी और स्वराज लाने के लिए गरपती उत्सब उपयोग में लाया गया, वैसे ही स्वराज बचाने के लिए ये गरपती उत्सब का उपयोग हो, यही भावना से, मैं यहाँ आया, आपने बड़े ध्यान से सुना में आवारी हूँ, और खड़े रहकर मेरा वक्त भी लगवग, दो ढ़ाई गंते आपने सुना, इसके लिए और दिया आवारी हूँ, आप यहाँ से जाएं, तो संकन प्लेकर जाएं, कि अपने जीवन में भारत की का अंग नहीं बहेंगे, कम से कम टेसी, कोकाबॉला जैसी अमेरिकन वस्तौह का बहेश्कार करेंगे, कॉल गेड़ खोंच अपने ले जाएं, इनको ध्यान नरड़कर ही अपने घर जाएं, तो श्री तिलक की आत्मा को सच्छी श्रद्राण्जनी आप दे सखेंगे, ऐसा पोलते हुए आप सभी को आभार बहुत देने साथ